हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे चैनल पे। बहुत दिनों बाद आप सबसे मिलना हो रहा है। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। और जितने भी मैंने यहाँ पे वीडियोस ऑलरेडी अपलोड करे थे परीक्षा वाणी से, आप सबने उस उन्हें अच्छे से देखा होगा, आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। और दोस्तों, जितना भी एग्जाम्स में आने लायक है परीक्षा वाणी से, वो सारा मैं आपको ऑलरेडी करवा चुकी हूँ। जो थोड़े बहुत छोटे छोटे टॉपिक्स रहते हैं वो मैं धीरे धीरे यहाँ पे आपके लिए ले आऊँगी, चिंता करने की बात नहीं है। जितने अपलोड हो चुके हैं आप उनको अच्छे से देखिएगा, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। मैं जैसा कि मैंने कहा था, मैं यहाँ पे आपके लिए पूरा हिस्ट्री लेके आई हूँ uttrakhand का, जो एक ही वीडियो में हम सब कुछ करेंगे। इसके साथ हम लास्ट में फिर इसके MCQs भी करेंगे, ठीक है, जिससे कि हमारा रिवीजन अच्छे से हो जाएगा। MCQs और जितने भी इंफॉर्मेशन है सारी परीक्षा वाणी से है, आप परीक्षा वाणी बुक को रेफर कर सकते हैं, ठीक है। और क्या कहते हैं, MCQs जो हैं वो प्रीवियस ईयर MCQs भी हैं और जितने MCQs आने लायक हैं एग्जाम में वो भी सारे मैं यहाँ पे आपको करवाऊंगी, ठीक है। यहाँ पे जो वीडियो है हम ज़्यादा इसे डिटेल्ड में नहीं देखेंगे, हम यहाँ पे सीधा फैक्ट्स पे बात करेंगे, वन लाइनर्स पे बात करेंगे, सीधा जो एग्जाम्स में आ सकता है, जो प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है उसके बारे में बात करेंगे। अगर आपको हर टॉपिक का एक डिटेल्ड वर्जन चाहिए, डिटेल्ड, अ, एक स्टडी चाहिए, तो आप चैनल पे विजिट कर सक-, सकते हैं। मैंने ऑलरेडी इनकी सेपरेट सेपरेट वीडियोस डाली हुई हैं, एंशिएंट की अलग, मेडिवल की अलग, मॉडर्न की अलग, प्री हिस्टोरिक, प्रोटो हिस्टोरिक, एवरीथिंग, ठीक है। इस वीडियो में हम पूरी हिस्ट्री uttrakhand की एक साथ देखेंगे। परीक्षा वाणी का देख सकते हैं तो आप ये चैप्टर 3 होगा, ठीक है। सब, सब कुछ हम पूरा यहाँ पे एक साथ देखेंगे। इंग्लिश में नोट्स रहेंगे, ये मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं, इसलिए वीडियो लाने में भी थोड़ा टाइम लगा, बिकॉज नोट्स बनाने में भी टाइम लगता है, आप जानते हैं। ये नोट्स की पीडीएफ आई होप आप सबको चाहिए होगी, ये आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, ठीक है। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ओके। मैं वीडियो के बाद टेलीग्राम चैनल पे, अ, नोट की वीडियो अपलोड, अ, नोट, नोट्स अपलोड कर दूंगी, ठीक है। आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, नॉर्मली प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, लिखने में टाइम वेस्ट मत कीजिएगा, आपके लिए मेहनत मैंने कर ली, आप बस पढ़ लीजिएगा, ठीक है। सो वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा बिकॉज हमें पूरी हिस्ट्री देखनी है और MCQs देखने हैं। सो आई होप आप मेरे साथ बने रहेंगे, ठीक है। शुरू करें, शुरू करते हैं अपनी हिस्ट्री ऑफ uttrakhand, परीक्षा वाणी के नोट्स हैं ये, ठीक है। सबसे पहले शुरू करते हैं प्री हिस्टोरिक पीरियड, सीधा फैक्ट्स देखेंगे, ठीक है, डिटेल्ड नहीं देखेंगे, डिटेल्ड ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। सबसे पहले है लाखू केव, uttrakhand PCS का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। लाखू केव की जो, अ, खोज हुई थी वो 1968 में हुई थी, 1968 में हुई थी, बाड़ेछीना वाले एरिया से अल्मोड़ा के पास, ठीक है। और यह, ये कहाँ पे है? सोयाल नदी के तट पर है। यहाँ से मनुष्य और पशुओं की रॉक पेंटिंग्स यानी कि शैल चित्र मिले थे नृत्य करती हुई मुद्रा में। फिर आती है ग्वारखा केव, चमोली के डुंगरी गांव से हमें मिली थी, अलकनंदा नदी के तट पर। यहाँ पर मनुष्य भेड़, बारहसिंगा और लोमड़ी के हमें शैलचित्र मिले हैं रंग बिरंगे। फिर किमनी गांव, थराली के पास चमोली डिस्ट्रिक्ट में ही है किमनी गांव। यहाँ से हथियार और एनिमल्स की हमें रॉक पेंटिंग्स मिली है हल्के सफेद रंग की, ठीक है। फिर इसके बाद है हमारा मलारी गांव। मलारी गांव को 2002 में गढ़वाल यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने ढूंढा था। ये तिब्बत बॉर्डर के पास है, चमोली डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। यहाँ से हजार वर्ष पुराने ह्यूमन स्केलेटन मिले हैं, मृत्यु के बर्तन मिले हैं और एनिमल्स की बॉडी रिमेन्स मिले हैं। यहीं से एक पाँच पॉइंट दो किलो का यानी कि पाँच दशमलव दो किलो का सोने का मुखावरण यानी कि गोल्ड फेस मास्क मिला है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है, ऑलरेडी पूछा जा चुका है। लोएथाप अल्मोड़ा के पास से मिला है हमें। यहाँ पर जो मनुष्य हैं उनको शिकार करते हुए और हाथों में हाथ डाल के डांस करते हुए मुद्रा में दिखाया है। फिर है हुडली। हुडली उत्तरकाशी के उत्तरकाशी में है। यहाँ से शैलचित्र मिले हैं नीले रंग के, ठीक है, यहाँ से हमें शैलचित्र मिले हैं नीले रंग के। फिर है पेटशाल, काफरकोट, काफरकोट के पास पेटशाल और पूनाकोट गांव के अल्मोड़ा जिले में, ये याद रखना है आपको अल्मोड़ा, ठीक है। अल्मोड़ा जिले में मनुष्य को नृत्य करते हुए भूरे रंग से बन, आ, बने हुए शैलचित्र यहाँ पर मिले हैं। फिर है फलसीमा। फलसीमा अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ से जो मनुष्य हैं उनको योगा पोस्चर में और डांसिंग पोस्चर्स में दिखाया गया है, यानी कि नृत्य करते हुए और योगा करते हुए दिखाया गया है। फिर है रामगंगा वैली। रामगंगा वैली पाषाण युग की है, ठीक है। रामगंगा वैली जो है वो पाषाण युग की है। यहाँ से हमें बरियल्स मिले हैं यानी कि शवागार मिले हैं और कप मार्क्स मिले हैं। फिर है बनकोट, पिथौरागढ़ में है ये। यहाँ पर आठ ताम्र जो वो है ताम्र मानव कृतियां, एट कॉपर ह्यूमन फिगरीन्स, ठीक है। यहाँ पे एट कॉपर ह्यूमन फिगरीन्स हमें मिली हैं, आठ कॉप आठ ताम्र मानव कृतियां मिली हैं। गढ़वाल के भी कई कई जगहों से हमें बहुत सारी चीजें मिली हैं, जैसे कि पेंटेड ग्रेव पॉटरीज, ठीक है, ये सब चीजें। इसके बाद आता है हमारा आग ऐतिहासिक काल, जो कि है proto historic period. Archaeologic findings की कमी होने के कारण प्री हिस्टोरिक टाइम जो है वो हमारा माइथोलॉजिकल, सॉरी ये प्रोटो हिस्टोरिक, प्रोटो हिस्टोरिक टाइम जो है वो हमारा माइथोलॉजिकल स्टोरीज और रिलीजियस टेक्स्ट के द्वारा ही पढ़ा जाता है। इस एज को हम माइथोलॉजिकल एज भी कहते हैं। पुरातत्व साक्ष्यों की कमी होने के कारण आग ऐतिहासिक के प्रमुख स्रोत जो हैं वो धार्मिक ग्रंथ हैं और इसीलिए इस काल को धार्मिक काल भी कहा जाता है, ठीक है। प्रोटो इस एज की जो हमें नॉलेज है वो iron, copper metals, animal husbandry, village city civilization ये बताती है कि यहाँ के जो लोग थे उनको उनको लोहा और ताम्र धातु, कृषि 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 और पशुपालन और ग्रामीण नगरीय सभ्यता की क्या थी, उससे वो परिचित थे। जैसे कि भादराबाद से हमें ताम्र वो मिले हैं, कॉपर फाइंडिंग्स मिली हैं, ठीक है। भादराबाद से ताम्र संचय मिले हैं, मलारी और रामगंगा वैली से हमें शवागार मिले हैं, बहुत सारे अन्य और चीजें मिली हैं। First mention of Uttarakhand found in Rigveda. Rigveda में ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑलरेडी प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है। उत्तराखंड का सबसे पहला मेंशन यानी कि सबसे पहला उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? हमें ऋग्वेद में मिलता है। और इसे क्या कहा गया है ऋग्वेद में? Land of gods and lands of sages, मनुष्यों देवभूमि एवं मनीषियों की पूर्ण भूमि कहा गया है ऋग्वेद में, ठीक है। तो सबसे पहला उल्लेख हमें कहाँ मिलता है उत्तराखंड का? ऋग्वेद में, याद रखिएगा। ऐतरेय ब्राह्मण में इस एरिया को उत्तर कुरु के नाम से जाना गया है, ठीक है। स्कंद पुराण में, स्कंद पुराण के दो खंडों में केदारखंड और मानव खंड में उत्तराखंड का उल्लेख है। केदारखंड में उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र का उल्लेख है और मानस खंड में उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र का उल्लेख है। केदारखंड में मायापुर से यानी कि हरिद्वार से लेकर हिमालय तक के क्षेत्र को गढ़वाल कहा गया है। मानस खंड में नंदा देवी पर्वत से लेकर कालागिरी पर्वत तक के क्षेत्र को कुमाऊं कहा गया है। नंदा देवी जो है वो कुमाऊं और गढ़वाल के कहाँ पर प्रेजेंट है? एक डिवीजन लाइन पर प्रेजेंट है, यानी कि जो इसे दो पार्टों में बांटती है। पुराण में मानसखंड और केदारखंड को खसदेश, उत्तराखंड, ब्रह्मपुर नाम से बुलाया गया है, ठीक है, संबोधित किया गया है। बुद्धिस्ट लिटरेचर के जो पाली टेक्स्ट हैं, यानी कि जो बुद्धिस्ट कथाएं हैं, जो बुद्धिस्ट लिटरेचर हैं, बुद्धिस्ट ग्रंथ जो हैं, उनके पाली टेक्स्ट में उत्तराखंड को हिमवंत नाम से पुकारा गया है और ये भी UKPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। अभी हम जब क्वेश्चंस देखेंगे ना तो आपको खुद समझ में आएगा कि कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। गढ़वाल को ऋग्वेद के अकॉर्डिंग यहाँ पर कहा गया था कि यहाँ पर सौ गढ़ थे राजाओं के, ठीक है, जो दैत्य राजा थे सांभर, उनके यहाँ पे सौ गढ़ थे और इन गढ़ों को लॉर्ड इंद्र ने और सुदास ने नष्ट किया था। अलकापुरी यहाँ मनी लॉर्ड कुबेर की और जो हमारे पूर्वज हैं, मनुष्य के पूर्वज मनु की राजधानी थी अलकापुरी। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हरिराम धस्माना, भजन सिंह और डॉक्टर शिवानंद नौटियाल के अकॉर्डिंग जो सप्त सिंधु एरिया का जो वर्णन होता है ऋग्वेद में, वो गढ़वाल का ही वर्णन है। इनके अकॉर्डिंग ये कहा गया है, आपने अगर ऋग्वैदिक काल पढ़ा होगा तो वहां पे आपने इंडिया के इंडियन के इंडिया के एक्सपेक्ट में सप्त सिंधु प्रदेश पढ़ा होगा। जो सात जो सिंधु रिवर है और उसकी सात जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनके एरिया को सप्त सिंधु प्रदेश कहा गया है। तो इन तीनों हिस्टोरियंस के अकॉर्डिंग हरिराम धस्माना, भजन सिंह और शिवानंद नौटियाल के अकॉर्डिंग जो सप्त सिंधु देश है, जो सप्त सिंधु राज एरिया है, क्षेत्र है ऋग्वेद में, वो गढ़वाल ही है।
इसके हमें साक्ष्य नहीं मिले हैं, ये इन लोगों का मानना है। जितने भी वैदिक टेक्स्ट हैं, जितने सब लिखे गए हैं, Vyas cave, Ganesh cave, Narad cave, Muchkund cave, Skanda cave में गढ़वाल के ही, ठीक है। जितने भी पुराने हमारे वैदिक टेक्स्ट हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जितनी भी लिखी गई हैं, वो सब हमारी गढ़वाल में ही लिखी गई हैं। सरस्वती रिवर का ओरिजिन भी गढ़वाल से ही होता है, ठीक है। जो यहाँ के विसोन पर्वत है टिहरी गढ़वाल में, वहां पर वशिष्ठ केव, वशिष्ठ कुंड, वशिष्ठ आश्रम है। सीता निस्यू पट्टी है देवप्रयाग में, गढ़वाल में ही, ये गढ़वाल के बारे में हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, आगे ऐतिहासिक काल। सीता निस्यू पट्टी जो है देवप्रयाग की गढ़वाल में, यहाँ पर माना जाता है कि यहीं पे माता सीता ने पृथ्वी की गोद में अपना क्या करा था, आश्रय लिया था, और इसी वजह से हर साल यहाँ पर एक मेला भी ऑर्गेनाइज होता है मंसार में। देवप्रयाग का राम टेम्पल, ये माना जाता है कि भगवान राम ने अपने आखिरी वक्त में यहीं पर तपस्या करी थी। तपोवन, तपोवन जो है टिहरी गढ़वाल में जगह है जहां पर लक्ष्मण जी ने तपस्या करी थी। ज्योतिषपुर जिसे जोशी मठ भी कहते हैं, ये रामायण टाइम का है ये, और ये बाणासुर की कैपिटल है, ठीक है। केदारनाथ जिसका नाम भृंगतुंग, ये याद रखिएगा, केदारनाथ जिसका नाम भृंगतुंग कहा गया है ऋग्वैदिक काल में, ये नाम यूज होता है केदारनाथ के लिए। ये महाभारत के वन पर्व में मेंशन है, और इस भृंगतुंग में केदारनाथ के जो ये वन पर्व है महाभारत का, इसमें केदारनाथ से लेकर हरिद्वार तक जो भी बीच में जगहें पड़ती हैं, जो भी यात्रा के बीच में जगह पड़ती हैं, वो उन सब के बारे में मेंशन है। केदारनाथ को किस नाम से पुकारा गया है वैदिक काल में? भृंगतुंग, ठीक है, याद रहेगा भृंगतुंग। अकॉर्डिंग टू महाभारत वन पर्व, महाभारत के वन पर्व के अकॉर्डिंग इस ए, ये एरिया जो था पुलिंद राजाओं के कब्जे में था और यहाँ पर कीरत ट्राइब निवास करती थी। और पुलिंद राजा की जो राजधानी थी वो थी श्रीनगर। पुलिंद राजा कौन था? सुबाहु, ठीक है। महाभारत के वन पर्व के अकॉर्डिंग ये क्षेत्र पुलिंद राजा के कब्जे में था और यहाँ पर कीरत जनजाति का निवास था और पुलिंद राजा सुबाहु की कैपिटल श्रीनगर थी, ठीक है। सुबाहु के बाद किंग विराट ने इस एरिया पर कब्जा कर लिया और किंग विराट वही हैं, राजा विराट वही हैं जिनकी बेटी उत्तरा का विवाह अर्जुन के पुत्र अभिमन्यु से होता है, ठीक है। फिर आता है बद्री का आश्रम और कण्व आश्रम, ये भी दो इंपॉर्टेंट जगहें हैं उत्तराखंड गढ़वाल एरिया की। ये दो क्या थे? ये दोनों ये दोनों स्टडी सेंटर्स थे, ठीक है, पढ़ने के जगहें थी जहां पर क्या होता था, विद्यापीठ थे ये, जहां पर शिक्षा दी जाती थी। कण्व आश्रम फेमस है दुष्यंत और शकुंतला के लव स्टोरी के लिए, उनके प्रेम प्रसंग के लिए और किंग भरत के जन्म के लिए, जिनके नाम पर हमारे कंट्री का नाम भारत पड़ा है। अभिज्ञान शकुंतलम की रचना कालिदास ने करी थी कण्व आश्रम में ही, और कण्व आश्रम रिवर मालिनी के तट पर है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑलरेडी पूछा जा चुका है। कण्व आश्रम मालिनी नदी के तट पर है। आज इस जगह को चौका घाट के नाम से पुकारा जाता है। फिर है केदार खस मंडल, इस ये नाम यूज हुआ है कुछ जगहों पर गढ़वाल के लिए, कुछ जगहों पर गढ़वाल के लिए ये नाम यूज हुआ है। कुछ लोग का मानना है, कुछ विद्वानों का ये मानना है कि जो एंशिएंट ट्राइब थी, खस ट्राइब, वो यहाँ पर डोमिनेंट थी गढ़वाल एरिया में। और बुद्धिज्म इस जगह पर उस समय फ्लरिश्ड था खस टाइमों पे। जो खस ट्राइब का यानी कि जो खस जनजाति थी वो एंशिएंट काल में यहाँ पर रहती थी, जिसकी वजह से इस एरिया का नाम केदार खस मंडल पड़ा, ठीक है। और खस ट्राइब के समय पर जो यहाँ पर बुद्धिज्म का बहुत प्रचार प्रसार हुआ, ठीक है, बुद्धिज्म जो है वो बहुत ज्यादा फ्लरिश्ड हुआ। तो ये था हमारा वैदिक काल यानी कि आक ऐतिहासिक काल कुमाऊं गढ़वाल के बारे में। अब हम देखेंगे कुमाऊं के बारे में। पुरानों टेक्स्ट के अकॉर्डिंग, पुराणास के अकॉर्डिंग चंपावत के पास चंपावती नदी के पूर्वी एरिया में एक कांतेश्वर माउंटेन है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है इसलिए मैंने आपको अच्छे से बताऊंगी, ठीक है। पुराणों के अकॉर्डिंग चंपावत में, जो आज का चंपावत एरिया है ना, उसकी जो वहां पे चंपावती नदी बहती है, उसके पूर्वी तट पर कांतेश्वर पर्वत पर जो कि टर्टल की बैक जैसा यानी कि जो कछुए की पीठ जैसा सामान दिखाई देता है, ये माना जाता है कि वहां पर भगवान विष्णु ने कच्छप अवतार लिया था, यानी कि टर्टल का अवतार लिया था, ठीक है, कच्छप अवतार लिया था। ये तो आप जानते हैं भगवान विष्णु का एक अवतार कच्छप अवतार भी है उनके बारह अवतारों में से, ठीक है। तो भगवान विष्णु ने अपना कच्छप अवतार कांतेश्वर पर्वत पे लिया था जो कि चंपावत में है, चंपावती नदी के पूर्वी तट पर। इसीलिए इस प्लेस को कुर्मांचल कहा जाता है संस्कृत वर्ड में। धीरे धीरे इसका नाम कुमू पड़ा और आज हम इसे कुमाऊं के नाम से जानते हैं। ये वही एरिया है। पुराने समय पे ये एरिया चंपावत के आसपास का एरिया था, पर धीरे धीरे क्या हुआ, अब यहाँ पे बहुत सारे, अब हमारा कुमाऊं काफी बड़ा हो चुका है, हम देखा जाए तो सिक्स डिस्ट्रिक्ट मिलके हमारा कुमाऊं बनता है, ठीक है। तो यही वो, यही कुमाऊं की कहानी है, ठीक है, ये आप देख लेंगे। आपको बस क्या याद रखना है, कांतेश्वर पर्वत, कच्छप अवतार, कुर्मांचल और कुमू। ब्राह्मणास और वायु पुराण के अकॉर्डिंग यहाँ पर कीरत, किन्नर, यक्ष, गंधर्व, विद्याधर और नाग जनजातियां रहती थीं। और ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि वहां पर चार जनजातियों के नाम थे, तीन जनजाति उत्तराखंड की थी और एक खासी जनजाति थी। ये कहाँ की है? मेघालय की है। तो आपसे पूछा था इसमें से कौन सी जनजाति उत्तराखंड में निवास नहीं करती, ठीक है। ये आपको ऐसे मतलब ध्यान रखना है कि कौन कौन सी प्राणी यानी कि एंशिएंट जनजातियां हैं, कीरत, किन्नर, यक्ष, गंधर्व, विद्याधर और नाग। जाखन देवी मंदिर जो है अल्मोड़ा का, वो यक्षों के निवास की पुष्टि करता है। कुमाऊं के कुछ मंदिर जो हैं जैसे कि बी नाग या बैनी नाग, धौल नाग, काली नाग, पिंगल नाग, खरहरी नाग, बासुकी नाग, ये सारे टेम्पल हैं जिसमें आप देखेंगे कि नाग नाम हर किसी में कॉमन है। तो ये किसके निवास की पुष्टि करता है? नागों के निवास की पुष्टि करता है। कीरत जनजाति जो थी वो यहाँ पर अपनी एक इंडिपेंडेंस लैंग्वेज बोलती थी जिसे मुंडा लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है। और आज भी माना जाता है कि जो अस्कोट और डीडी हाट का एरिया है वहाँ पर इनके ही जो इनकी जो वंशज है, इनकी जो लीनिएज है वो अभी भी यहाँ पर निवास करती है अस्कोट और डीडी हाट के एरिया में कीरत जनजातियों के। फिर आती है खस जनजाति, उत्तराखंड की ये मतलब लेटर पार्ट में आई जनजाति, लेटर एंशिएंट पीरियड में आई, ठीक है, जिसने कुमाऊं के ऊपर रूल करा, ये बहुत पावरफुल थी, ठीक है। इनके समय पर बुद्धिज्म बहुत फ्लरिश्ड हुआ, यानी कि बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार हुआ, और जब राजपूतों ने इस एरिया पे एंटर करा तो इनका डिक्लाइन हो गया। मेजर इंस्क्रिप्शन देख लेते हैं, उत्तराखंड से मिलने वाले प्रमुख लेख देख लेते हैं, जैसे कि कालसी इंस्क्रिप्शन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अगर किसी ने प्रीवियस ईयर पेपर्स देखे होंगे तो जानते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन काफी बार पूछा जा चुका है। अशोक अशोककालीन कालसी इंस्क्रिप्शन, ये एक रॉक इंस्क्रिप्शन है, ठीक है, शिलालेख है। ये हमें उत्तरी टॉन्स और यमुना नदी के कन्फ्लुएंस यानी कि संगम पर मिलता है। प्राकृत लैंग्वेज में लिखा हुआ है, स्क्रिप्ट इसकी ब्राह्मी है। इसमें जो यहाँ के निवास करने वाले लोग हैं उन्हें पुलिंद कहा गया है और जगह को अपरांत कहा गया है। इस जगह पर निवास करने वाले लोगों को पुलिंद कहा गया है इस इंस्क्रिप्शन में, और इस जगह को क्या कहा गया है, अपरांत। जगह का मेरा मतलब है उत्तराखंड को। फिर लाखा मंडल इंस्क्रिप्शन है जो जौनसार भाबर एरिया से हमें मिलता है देहरादून के, ये भी एक रॉक इंस्क्रिप्शन है। ये राजकुमारी ईश्वरा का इंस्क्रिप्शन है। इसके अकॉर्डिंग जब जो यमुना घाटी है वहां पर यादवों का निवास था, ठीक है। फिर कुछ हमें मंदिर इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, ठीक है, मंदिर लेख मिलते हैं जैसे गोपेश्वर, कालीमठ, केदारनाथ, नाला। कुछ हमें केव इंस्क्रिप्शन मिलते हैं यानी कि गुफा लेख मिलते हैं जैसे कि बामन गुहा देवप्रयाग से और कल्पनाथ। फिर कुछ हमें ब्रिक इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, ईंट इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, ईंट लेख मिलते हैं जैसे कि नैनीताल और बड़वाला से देहरादून के। कुछ हमें मूर्ति इंस्क्रिप्शन मिलते हैं जैसे कि देवलगढ़ और कौलसारी से। कुछ हमें त्रिशूल इंस्क्रिप्शन मिलते हैं गोपेश्वर और बाराहाट से, ठीक है। गोपेश्वर वाला जो इंस्क्रिप्शन है उसमें रुद्र शिव मंदिर में ये हमें मिला है। इसमें दो राजाओं का नाम है, नागपति नाग और अशोक चल। छठी शताब्दी में इस जगह को नागपति नाग ने जीता था और बारहवीं शताब्दी में इस जगह को अशोक चल ने जीता था जो कि नेपाल का था। ये इस गोपेश्वर के त्रिशूल इंस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है। कुषाणों के टाइम के हमें यहाँ पे सिक्के मिले हैं मुनि की रेती से और सुमाड़ी से। मुद्रा मुद्रा इंस्क्रिप्शंस मिले हैं हमें कहाँ से, मोरध्वज स्तूप से तीसवीं सेंचुरी का, ठीक है। फिर कॉपर मोरध्वज स्तूप ये कहाँ पे है, कोटेश कोटद्वार के पास है। फिर हमें कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन मिले हैं, ताम्रपत्र इंस्क्रिप्शन मिले हैं, कार्तिकेयपुर कार्तिकेयपुर राजाओं के इंस्क्रिप्शन है पांडुकेश्वर, कंधारा, चंपावत और बैजनाथ से। पांडुकेश्वर से चार, कंधारा से एक और चंपावत से एक हमें इंस्क्रिप्शन मिला है।
कुछ और चीजें यहाँ पे मेंशन है इस क्षेत्र में प्राचीन काल लेखों में कुछ चीजें मेंशन है, जैसे कि पल्लिका एक छोटे ग्राम को कहा गया है, महत्तम ग्राम नायक को कहा गया है, भरतिया सर्वेंट यानी कि सेवक को कहा गया है, प्रतिहार गेट गार्ड यानी कि द्वार रक्षक को कहा गया है, गोप्त गार्ड यानी कि रक्षक को कहा गया है, कोटपाल फोर्ट गार्ड यानी कि गढ़ रक्षक को कहा गया है, बालाध्यक्ष सेना नायक को कहा गया है, महादंड नायक सुप्रीम कमांडर यानी कि प्रधान सेनापति को कहा गया है, अक्षय पटलिक अकाउंटेंट को कहा गया है, लेखा परीक्षक को कहा गया है और कुल चारिक तहसीलदार को कहा गया है। तो ये कुछ पद पद अधिकारियों का उल्लेख भी हमें मिलता है, जो कि हमें ये दिखाता है कि यहाँ पर एक ऑर्गेनाइज्ड प्रशासन था। तो गाइज इसी के साथ हमने अपने 20 मिनट्स में क्या कंप्लीट करा, ऐतिहासिक काल, प्राग ऐतिहासिक काल और प्रमुख लेख। अब आते हैं हमारे प्राचीन काल यानी कि एंशिएंट हिस्ट्री पर। एंशिएंट हिस्ट्री में सबसे पहली हमारी जो वंश आता है वो है हमारा कुणिंद वंश। ये पहला राजनीतिक वंश है uttrakhand का जिसने uttrakhand पर रूल करा। ये तेरहवीं सेंचुरी से चौथीवीं सेंचुरी तक है। अशोक इंस्क्रिप्शन में यहाँ अशोक इंस्क्रिप्शन से पता चलता है जो कुनिंद थे वो मौर्यों के जो थे वो क्या थे, मौर्यों के सबऑर्डिनेट थे, यानी कि वो मौर्य, अ, मौर्यों के अधीन थे, ठीक है। कुनिंद जो थे, जैसे कि अशोक इंस्क्रिप्शन कालसी से मिला, जो हमें अशोक इंस्क्रिप्शन में इंस्क्रिप्शन में इस, इस जगह के लोगों को पुलिंद नाम से पुकारा गया है और इस डायनेस्टी को भी कहीं-कहीं ना कुनिंद या फिर पुलिंद नाम से ही जाना जाता है। तो अशोक इंस्क्रिप्शन में इस डायनेस्टी के लोगों के बारे में मेंशन है, तो ये देखा जा सकता है कि जो मौर्य डायनेस्टी थी वो सॉरी जो, अ, कुनिंद डायनेस्टी थी वो मौर्य डायनेस्टी के अधीन थी। ये हमें अशोक, अशोक इंस्क्रिप्शन से पता चलता है। अमोघभूति सबसे पावरफुल किंग था इस डायनेस्टी का। इसके जो सिल्वर और कॉपर कॉइन्स थे, चांदी के और तांबे के कॉइन्स थे, उसमें देवी की और एक मृग की जो वो थी छपाई होती थी, ठीक है। और उस पे क्या दूसरी साइड क्या लिखा हुआ होता था, राज्य कुनिंदस अमोघ भूतिस महाराजस, प्राकृत लैंग्वेज में ये लिखा होता था। किस पे, इसके सिक्कों पर, ठीक है। देवी का और हिरण का तो चित्र बना हुआ होता था और ये सब चीजें लिखी होती थी, आप याद रखिएगा, ठीक है। फर्स्ट सेंचुरी बीसी में अमोघभूति की डेथ के बाद शाकाओं ने यहाँ पर रूल करा। इस एरिया के जो प्लेन, इस क्षेत्र का जो प्लेन एरिया है, ठीक है, जो समतल भाग है, उस पर शाकाओं का कब्जा हो गया। शक संवत जो कुमाऊं में हमें प्राप्त होता है, और सन आइडल यानी कि जो सूर्य भगवान के जो मंदिर हैं, जैसे कि कटारमल सन टेम्पल, कटारमल सन टेंपल। इससे हमें शाकाओं के निवास की पुष्टि होती है। अल्मोड़ा का कटारमल सन टेंपल फ़ेमस है, ठीक है। एक सेंचुरी के लेटर पार्ट में, फ़र्स्ट सेंचुरी के जो आखिरी पार्ट है, उसमें तराई क्षेत्र में कुषाणों का कब्जा हो गया, ठीक है। इससे, इसके एविडेंस हमें मिलता है वीरभद्र ऋषिकेश से, मोरध्वज कोटद्वार से और गोविषाण काशीपुर से हमें कुषाणों के निवास की पुष्टि होती है। कुषाणों के अंत के बाद, कुषाणों के डिक्लाइन के बाद कुछ नई डायनेस्टीज भी यहाँ पर आने लगी और कुषाण भी थोड़े थोड़े पार्ट पर रूल करते रहे, ठीक है। कुषाण भी थोड़े पार्ट पर रूल करते रहे और कुछ और डायनेस्टियों का यहाँ पर एंटर हुआ, जैसे कि यौध्य डायनेस्टी। यौध्य जो थे वो कुनिंदों के समकालीन थे। इनके कॉइन्स हमें जौनसार भाबर एरिया से मिलते हैं देहरादून के, और कालो डांडा एरिया से मिलते हैं पौड़ी गढ़वाल के। इन्होंने कुषाणों को हराया था। कुषाणों का दमन करने में यौध्य की अहम भूमिका थी। कुछ हिस्टोरियंस का मानना है, कुछ इतिहासकारों का मानना है कि कुनिंदों ने ही कीरतपुर डायनेस्टी का एस्टेब्लिशमेंट किया था अपने लेटर पार्ट में, ठीक है। यानी कि कुनिंद ही कीरतपुर डायनेस्टी के रूलर्स भी थे। जैसे कि पहले कुनिंद डायनेस्टी थी, ठीक है, कुनिंद डायनेस्टी के बाद आए शक, शक के बाद आए कुषाण। अब ये सब समकालीन है, यानी कि इन एक दूसरे का आधिपत्य ज़रूर हो गया है, पर ऐसा नहीं है कि जो पुरानी डायनेस्टी है वो नष्ट हो गई है, वो भी अभी कुछ पार्ट पर रूल कर रही है ऑलरेडी, ठीक है। कुषाणों के बाद आते हैं योद्धे, योद्धों के बाद आती है कीरतपुर डायनेस्टी, और ये कीरतपुर डायनेस्टी जो है वो कुनिंदों ने ही बसाई है, ठीक है। समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति का इंस्क्रिप्शन, समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति से मिलने वाला इंस्क्रिप्शन हमें इस बात की जानकारी देता है जो कीरतपुर डायनेस्टी है वो इनके एम्पायर का नॉर्दर्न बाउंड्री बनाती है, यानी कि गुप्ता एम्पायर की नॉर्दर्न बाउंड्री जो है वो कीरतपुर डायनेस्टी बनाती है। तो इससे पता चलता है कि जो समुद्रगुप्त का जो नॉर्दर्न पार्ट था वो क्या था, कीरतपुर डायनेस्टी से ऑक्यूपाइड था। पांचवी सेंचुरी के अब आखिरी वाले पार्ट में नागाओं ने कीरतपुर डायनेस्टी का अंत कर दिया और उत्तराखंड उत्तराखंड को ऑक्यूपाई कर लिया। छठी शताब्दी में मौखरी डायनेस्टी आती है जो कि कन्नौज की है। इन्होंने नागों के रूल का अंत करा और उत्तराखंड पे रूल करा। इसका जो लास्ट रूलर था वो था ग्रहवर्मा, इसका मर्डर हो जाता है और मौखरी डायनेस्टी उसके उन, उनके जीजा हर्षवर्धन के हाथ में चली जाती है जो कि थानेश्वर के थे, ठीक है, इनके बहनोई। ग्रहवर्मा का बहनोई, ग्रहवर्मा के बहनोई थे हर्षवर्धन जो थानेश्वर के राजा थे। वर्धन डायनेस्टी हम एंशिएंट इंडिया में भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो जब ग्रहवर्मा का मर्डर होता है, जब ग्रहवर्मा की हत्या होती है, तो उस वक्त मौखरी डायनेस्टी जो होती है वो वर्धन डायनेस्टी के हाथ में चली जाती है। फिर आता है उत्तराखंड पे हर्षा का रूल। हर्षा के रूल के बारे में ज़्यादा बातें मेंशन नहीं है। हर चरित्र जो बाणभट्ट के द्वारा लिखी गई है उसमें बस ये मेंशन है कि यहाँ पर चाइनीज ट्रैवलर ह्यूंग सैंग ने विजिट किया था, जिसने हिमालय को पो ही ली पोहिली मोपुलो के नाम से पुकारा था, जिसका मतलब ब्रह्मपुर होता है। और इसने पाँच बुद्धिस्ट स्कूलों के वर्णन भी किया था कि यहाँ पर पाँच बौद्ध विद्यापीठ थे। इसने हरिद्वार के बारे में भी लिखा है और कहा है कि हरिद्वार एक जगह है जो कि भगीरथी नदी के तट पर है और इसका जो लंबाई चौड़ाई यानी कि इसका जो एरिया है वो है बीस ली। ली जो है ये चाइनीज़ मेज़रमेंट की यूनिट है। अब आता है बहुत बहु बहुराजकता का युग, यानी कि period of multiple kings. Harsh की डेथ के बाद इस एरिया को छोटे मोटे छोटे मोटे इन्वेजन्स यहाँ पर होते रहे और बहुत सारे राजाओं ने यहाँ पर अपना आधिपत्य जमाने की कोशिश करी, पर कोई भी सफल नहीं रहा। मैनी इन्वेजन्स यहाँ पर हुए जिसमें से कुछ फ़ेमस हैं। चौहान नरेश भृगराज का इन्वेजन हुआ जिसने उत्तराखंड पर अटैक करा और साउथ उत्तराखंड को ऑक्यूपाई कर लिया। ठीक है, तोमर राजाओं ने भी यहाँ पर अटैक करा और ईस्टर्न ईस्टर्न उत्तराखंड को ऑक्यूपाई कर लिया। बहुत समय तक यहाँ पर यहाँ पर क्या हुआ, कोई भी एक अच्छा रूलर कह सकते हैं या फिर कोई भी एक कंप्लीट डायनेस्टी का यहाँ पर फॉर्मेशन नहीं हुआ है। 700 शताब्दी में कार्तिकेयपुर डायनेस्टी यहाँ पर नई डायनेस्टी बनती है। हर्ष की मृत्यु के बाद उत्तराखंड में उत्पन्न अराजकता की स्थिति की संपत्ति मतलब समाप्ति 1700 700 ईस्वी में कार्तिकेयपुर राजवंश की स्थापना के साथ हुई। 700 ईस्वी में इस राजवंश की स्थापना होती है उत्तराखंड में। शुरुआत के 300 वर्ष तक इनकी जो कैपिटल थी वो जोशीमठ चमोली पर रही, ठीक है, जो कि कार्तिकेयपुर नाम से भी जाना जाता है। कत्यूर घाटी अल्मोड़ा, कत्यूर घाटी अल्मोड़ा इनकी कैपिटल थी वैजनाथ, ठीक है। फिर इनकी कैपिटल कहाँ हो गई? कत्यूर घाटी अल्मोड़ा में हो गई, वैजनाथ में बाद में, ठीक है। पहले शुरुआत के तीन तीन सौ वर्ष इनकी राजधानी कहाँ रही? जोशीमठ के कत्यूर नामक जगह पर। फिर इनकी राजधानी शिफ्ट हो गई अल्मोड़ा के कत्यूर घाटी में। इनकी हिस्ट्री हमें पांडुकेश्वर के ताम्रपत्र, कांधारा के ताम्रपत्र, बागेश्वर और बैजनाथ के ताम्रपत्रों से मिलती है, जो कि कुटिल स्क्रिप्ट में लिखे हुए हैं, जो कि कुटिल लिपि में लिखे हुए हैं। ये ये डायनेस्टी कुमाऊं की फ़र्स्ट हिस्टोरिक एंशिएंट डायनेस्टी भी मानी जाती है, यानी कि उत्तराखंड की फ़र्स्ट डायनेस्टी तो कुनिंद डायनेस्टी थी, पर अगर कुमाऊं की विशेषता देखा जाए तो ये पहली ऐतिहासिक डायनेस्टी थी। According to historian Atkinson Atkinson historian के अकॉर्डिंग इनकी जो बाउंड्री थी वो नॉर्थ में तिब्बत नदी, ईस्ट में सतलज नदी, वेस्ट में गंडकी नदी और साउथ में रोहेलखंड और जिसे हम काथर के नाम से भी जानते हैं, इससे घिरी हुई थी। बागेश्वर ताम्रपत्र के अकॉर्डिंग इन यहाँ का पहले राजा जो था वो वसंत देव था, यानी कि इस इस डायनेस्टी की नींव किसने रखी थी? वसंत देव ने रखी थी। वसंत देव ने परम भट्टारक महाराजा धीराज परमेश्वर का टाइटल लिया था, ठीक है। और स्वर्णेश्वर मन, यहाँ पर एक मन, एक गाँव था जिसका नाम था स्वर्णेश्वर, उसने बागेश्वर में बना एक टेंपल बनाने के लिए उस गाँव को दान दिया था। ये वसंत देव के बारे में मेंशन है। गाइस अगर आपको ये लगे कि हम इतनी कम कम इंफॉर्मेशन क्यों पढ़ रहे हैं और इतना मतलब इतना एक डिटेल्ड वर्जन नहीं है, या फिर जैसे कि हम अपनी इंडिया की मेडिवल हिस्ट्री पढ़ते हैं तो वहाँ पर एक क्रोनोलॉजी मेंटेन है, पर यहाँ पर क्रोनोलॉजी इसलिए मेंटेन नहीं है बिकॉज़ इतने ज़्यादा हमें पुरातत्व जो साक्ष्य होते हैं वो नहीं प्राप्त हैं। जितने भी प्राप्त हैं उसी से ही हिस्ट्री बनी हुई है, वही आपको पढ़नी है, वही एग्जाम में आने वाली है, ठीक है। तो ज़्यादा आपको इस पे सीरियस होने की ज़रूरत नहीं है, जो यहाँ पे फैक्ट्स मेंशन है आपको वो याद रखने हैं। गॉट इट? जैसे कि वसंत देव ने किस टाइटल का आ, किस टाइटल को धारण किया था? परम भट्टारक महाराजा धीराज परमेश्वर। और इन्होंने बागेश्वर में एक मंदिर बनाने के लिए स्वर्णेश्वर गांव को दान में दिया था। फिर खरपर देव, खर ये ऐसा भी नहीं है क्रोनोलॉजी है, क्रोनोलॉजी नहीं है। इनके बाद हो सकता है कुछ राजाओं का मेंशन ना हो, खरपर देव का मेंशन है, फिर तो हम खरपर देव के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये मत मानिएगा कि वसंत देव के बाद खरपर देव आए, नहीं, इनके बीच में हो सकता है कुछ राजा और आए हो पर उनका मेंशन नहीं है। खरपर देव का मेंशन है तो हम खरपर देव के बारे में देखेंगे। अब खरपर देव ने खरपर देव वंश की स्थापना करी। ललितादित्य मुक्तापीड़ कश्मीर के जो थे उन्होंने भी यहाँ पर आक्रमण किया था, जिससे खरपर देव ने आ, क्या करा था, युद्ध करा था। खरपर देव से युद्ध करने के बाद खरपर देव ने इस एरिया पर खरपर देव वंश की स्थापना करी। और ये खरपर देव का और ललितादित्य मुक्तापीड़ का जो युद्ध था इसके बारे में हमें कहाँ से मिलता है? राज तरंगिणी से मिलता है, कल्हण की। जो कल्हण की राज तरंगिणी है उससे हमें ये प्राप्त होता है। कल्हण की राज तरंगिणी में क्या है, कश्मीर के जितने भी राजा आए हैं या फिर जितने भी युद्ध हुए हैं कश्मीर के, उनका सबका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। तो वहीं से ही हमें वहीं से ही हमें ललितादित्य मुक्तापीड़ और खरपर देव की युद्ध के बारे में भी पता चलता है। खरपर देव जो था वो कन्नौज के राजा यशोवर्मन के समकालीन थे। इनके बाद कल्याण राज राजा बनते हैं और उनकी वाइफ होती है क्वीन लद्धा देवी। इनके पुत्र होते हैं कल्याण देव, वो राजा बनते हैं, ठीक है, कल्याण राज राजा बनते हैं। उनकी वाइफ का नाम था लद्दा देवी। फिर त्रिभुवन राज राजा बनते हैं, इन्होंने भी परम भट्टारक महाराजा धीराज परमेश्वर का टाइटल लिया था, ठीक है। नालंदा इंस्क्रिप्शन से हमें ये पता चलता है जो पाल राजा थे बंगाल के धर्मपाल, उन्होंने गढ़वाल पर अटैक करा था, ठीक है। फिर निम्बर वंश आता है, निम्बर निम्बर ने निम्बर वंश की स्थापना करी। ये हम कार्तिकेयपुर डायनेस्टी के बारे में पढ़ रहे हैं, कंफ्यूज मत होइएगा। कार्तिकेयपुर डायनेस्टी कार्तिकेयपुर डायनेस्टी के अंदर ये ये कुछ वंश हैं, ठीक है। जैसे कि खरपर देव आए तो उन्होंने खरपर देव वंश की स्थापना करी, वसंत देव आए तो उन्होंने वसंत देव वंश की स्थापना करी, अब निम्बर आ रहे हैं तो उन्होंने निम्बर वंश की स्थापना करी। इन्होंने पालों के साथ संधि कर ली जिससे कि पाल आक्रमण ना करें गढ़वाल एरिया पे। ये शैवाइट थे, यानी कि शैविज्म का फॉलो करते थे। निम्बर देव के बाद आते हैं इष्टगण देव। ये पहले राजा थे जिन्होंने पूरे उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया था, ठीक है। नवदुर्गा, महिषमर्दिनी, लकुलिश, नटराज टेम्पलों की इन्होंने क्या करवाया था? कंस्ट्रक्शन करवाया था जागेश्वर में। इष्टगण देव के बाद ललित सूरदेव, इन्होंने इनको जो भगवान विष्णु के बारह अवतार हैं, उनसे कंपेयर किया जाता है और ये माना जाता है कि इनका जन्म जो हुआ है, वो धरती से बुराई मिटाने के लिए हुआ है। पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में ये मेंशन है। भूदेव भूदेव आते, भूदेव जो थे वो बुद्धिज्म के अगेंस्ट थे, यानी कि ये बुद्धिज्म के विरोधी थे। फिर सलोड़ादित्य वंश की स्थापना करी जाती है इच्छर देव के द्वारा, जो कि सलोड़ादित्य का पुत्र था। ये बहुत बड़े विद्वान थे। इनके बाद असंती देव आते हैं। असंती देव कत्यूरी घाटी के लास्ट रूलर थे ये ब्रह्मदेव, ठीक है? जिन्हें बीरम देव और वीरदेव के नाम से जागरों में कहा पुकारा जाता है। ये बहुत क्रूर शासक था। कौन? ब्रह्मदेव। ब्रह्मदेव बहुत क्रूर शासक था। अशंति देव लास्ट रूलर है, ठीक है, कार्तिकेयपुर डायनेस्टी के। ओके और इनका जो असंति देव वंश का जो लास्ट रूलर है वो ब्रह्मदेव है। ब्रह्मदेव बहुत क्रूर शासक था। इनको बीरमदेव और वीरदेव नाम से भी पुकारा जाता है जागरों में। लक्ष्मीदत्त जोशी के अकॉर्डिंग ये एक इतिहासकार हैं। लक्ष्मीदत्त जोशी के अकॉर्डिंग कार्तिकेयपुर राजाओं का ओरिजिनली कहाँ के निवासी थे? अयोध्या के निवासी थे और राजा शालिवाहन इनके पूर्वज माने जाते हैं। इनकी मेन इनकी मेन डेटी कौन थे? यानी कि इनके मुख्य भगवान कौन थे? वो थे कार्तिकेय भगवान। इसलिए आज भी कुमाऊं लोगों के मुख्य भगवान कार्तिकेय भगवान ही माने जाते हैं। ठीक है? कार्तिकेयपुर राजाओं द्वारा किए गए जन कल्याण कार्यों से कार्तिकेयपुर डायनेस्टी उत्तराखंड में बहुत फ़ेमस हुई और आज भी ये मान्यता है कि कुमाऊं कुमाऊं में कार्तिकेयपुर डायनेस्टी के अंत के बाद यहाँ पर सूरज अस्त हो गया और रात्रि आ गई। ठीक है? ये मान्यता है कि कार्तिकेयपुर डायनेस्टी के अंत के बाद कुमाऊं में सूरज अस्त हो गया और रात्रि आ गई। इतिहासकार बद्रीदत्त पांडे के अकॉर्डिंग कार्तिकेयपुर डायनेस्टी को, कार्तिकेयपुर डायनेस्टी के राजा सूर्यवंशी थे, ठीक है? और इन्हें गिरिराज चूड़ा, चूड़ामणि का पद भी पद से विभूषित किया गया था, यानी कि ये ऑनर्ड थे गिरिराज चूड़ामणि के पद से। समझ में आ गया आपको? कोई कंफ्यूजन नहीं, ठीक है? किसके अकॉर्डिंग? बद्रीदत्त पांडे के अकॉर्डिंग कार्तिकेयपुर राजा सूर्यवंशी कुल से थे, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। इनकी राज्य भाषा, इनकी कोर्ट लैंग्वेज क्या थी? कार्तिकेयपुर डायनेस्टी की संस्कृत थी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑलरेडी UKPSC में पूछा गया है, ठीक है? कार्तिकेयपुर डायनेस्टी की जो राजभाषा थी वो संस्कृत थी और लोकल लैंग्वेज इनकी पाली थी, ठीक है? इन यहाँ पर सड़क निर्माण और पुल निर्माण का भी उल्लेख मिलता है कि इनके समय पर सड़क निर्माण और पुल निर्माण किया गया। कार्तिकेयपुर डायनेस्टी के वक्त आदिगुरु शंकराचार्य का उत्तराखंड में आगमन होता है।
ठीक है, ये था हमारा uttrakhand का प्राचीन काल। डन, समझ में आया? इजी है, फैक्ट्स हैं, आपको बस रटने हैं। फिर आता है हमारा मध्यकाल, यानी कि medieval history of uttrakhand. uttrakhand का मध्यकाल हम यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर दो वंश इंपॉर्टेंट हैं, कुमाऊं का चंद वंश और गढ़वाल का परमार वंश। बस हमको ये दो वंश के बारे में जानना है। सबसे पहले हम कुमाऊं की चांद डायनेस्टी के बारे में देख लेते हैं। कत्यूर डायनेस्टी के अंत के बाद सोमचंद्र ने 1020 में 1020 से 25 के बीच चांद डायनेस्टी की स्थापना करी कुमाऊं में। इनकी शुरुआती कैपिटल चंपावत थी। ठीक है, इंद्रचंद ने यहाँ पर सिल्क और सिल्क वस्त्रों का निर्माण, निर्माण कार्य शुरू करवाया। किसने? इंद्रचंद ने। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंद्रचंद ने राज्य में कुमाऊं में रेशम और रेशम से बने वस्त्रों का निर्माण कार्य शुरू करवाया। ग्यारह सौ इक्यानवे में नेपाल के चल रूलर ने चंद डायनेस्टी को ऑक्यूपाई कर लिया, यानी कि इस पर कब्जा कर लिया। फिर भारती चंद ने चंद डायनेस्टी को मुक्ति दिलाई और चल और चल रूलरों को हराया, यानी कि जो चल रूलर थे नेपाल के उन्हें हराया। और ये पहले राजा थे चांद डायनेस्टी के जिन्होंने नेपाल पर आक्रमण किया। कौन? भारती चंद। तो ये आता है कि चांद डायनेस्टी से मुक्ति दिलाने वाले राजा कौन थे? भारती चंद थे। और ये पहले राजा थे जिन्होंने, ये पहले राजा थे चांद डायनेस्टी के जिन्होंने नेपाल पर आक्रमण किया। फिर आते हैं ज्ञानचंद। ज्ञानचंद ने फिरोज शाह तुगलक को उपहार प्रस्तुत करने उनके कोर्ट गए। इन्होंने ही गेव गिफ्ट्स, इन्होंने फिरोज शाह तुगलक को उपहार दिए और फिरोज शाह तुगलक ने इन्हें गरुड़ की उपाधि दी और इस नाम से फिर ये पुकारे जाने लगे गरुड़ ज्ञानचंद। फिरोज शाह तुगलक की कोर्ट में कौन गया, ये क्वेश्चन आता है। कौन गए? ज्ञानचंद गए और इन्होंने गरुड़ की उपाधि प्राप्त करी फिरोज शाह तुगलक से। फिर आते हैं बालो कल्याण चंद। बालो कल्याण चंद ने एक काम करा, क्या करा? चंपावत से अपनी कैपिटल शिफ्ट करके अल्मोड़ा कर ली। ठीक है। फिर रुद्रचंद, रुद्रचंद जो थे वो अकबर के समकालीन थे। इन्होंने तराई क्षेत्र पर आक्रमण किया और रुद्रपुर नगर की स्थापना करी, जो आज रुद्रपुर नगर आप देखते हैं। इन्होंने अल्मोड़ा का, अल्मोड़ा के मल्ला महल का कंस्ट्रक्शन भी करवाया। लक्ष्मीचंद, लक्ष्मीचंद ने क्या करा? सेटलमेंट ऑफिस खोले। ठीक है, लक्ष्मीचंद ने क्या करवाया? सेटलमेंट ऑफिस खोले, यानी कि बंदोबस्त कार्यालय खोले, न्यू वाली और विष्ट वाली कचहरियां खुलवाई। ठीक है, और पोर्टफोलियो सिस्टम शुरू करवाया uttrakhand में और विभिन्न प्रकार के कर लगाए। फिर आते हैं त्रिमल चंद। त्रिमल चंद ने, त्रिमल चंद को बहादुर और जमींदार की उपाधि दी गई शाहजहां के द्वारा। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है। ठीक है, त्रिमल चंद को बहादुर और जमींदार की उपाधि दी गई शाहजहां के द्वारा। फिर आते हैं बाज बहादुर चंद। बाज बहादुर चंद ने एक हथिया देवल मंदिर बनवाया, जो कि एलोरा के कैलाश मंदिर जैसा ही है। और इनके रूल पर नंदा की मूर्ति अल्मोड़ा से गढ़वाल लाई नंदा की मूर्ति गढ़वाल से अल्मोड़ा लाई गई। नंदा देवी जो है ना, उनकी मूर्ति गढ़वाल से अल्मोड़ा लाई गई किनके वक्त में? बाज बहादुर चंद के वक्त में। और ये दूसरे चाँद रूलर और दूसरे चाँद रूलर जिसने नेपाल पर अटैक करा था वो थे उद्योत चंद। उद्योत चंद प्रथम रूलर कौन थे? भारती चंद जिन्होंने नेपाल पर अटैक करा था। और दूसरे रूलर कौन थे जिन्होंने नेपाल पर अटैक करा था? उद्योत चंद। फिर आते हैं जगत चंद। जगत चंद के शासनकाल को कुमाऊं का गोल्डन एरा यानी कि स्वर्ण काल कहा गया है। फिर आते हैं कल्याण चंद। कल्याण चंद ने चौ चौमा महल बनवाया, ठीक है। फिर आते हैं देवी चंद। देवी चंद को कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक कहा गया है और ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। जो ऐसा नहीं है कि इससे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए नहीं है, जो भी हमने पढ़ा आते हैं, पर जो मुझे याद रह जाता है मैं आपको बता देती हूँ उसी वक्त कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। किसको कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक कहा गया है? देवी चंद को, ठीक है, याद रखेंगे, गुड। फिर 1790 में बैटल ऑफ हवाला बाग होती है नेपाल के गोरखाओं और किंग महेंद्र चंद के बीच, ठीक है। बैटल बैटल का नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आपको वो याद रखने की जरूरत है कि किस वक्त होती है बैटल ऑफ हवाला हवाला बाग 1790 में। इसके बाद महेंद्र चंद का क्या हो जाता है, यहाँ पर हार हो जाती है और पूरा कुमाऊं गोरखाओं के अंडर आ जाता है और चाँद डायनेस्टी का अंत हो जाता है। तो ये थी हमारी चाँद डायनेस्टी के बारे में। शुरुआत इनकी होती है सात सौ ईस्वी, सॉरी एक हजार बीस ईस्वी से चलती है ये 1790 तक। और 1790 में अब उत्तराखंड में किसका आधिपत्य हो गया? गोरखाओं का। अब uttrakhand किसके अंडर हो गया? गोरखाओं के अंडर, ठीक है। फिर कुछ और इंफॉर्मेशन चाँद डायनेस्टी के बारे में देख लेते हैं। जो रुद्रचंद थे उन्होंने त्रवनिक धर्म निर्णय, उषा रुद्र गद्य की रचना करी थी। राजा रूपचंद ने शयानिक शास्त्र और बर्ड हंटिंग की आर्ट यानी कि पक्षी अखेट कला, इस पर ग्रंथ लिखे थे। कल्याण चंद चौथे, कल्याण चंद फोर्थ के रूल के वक्त, during the rule of Kalyan Chand fourth, जो पोएट थे यानी कि जो कवि थे शिव, उन्होंने कंपोज करा कल्याण चंद्रोदयम, ठीक है। कल्याण सॉरी चंद्र डायनेस्टी का स्टेट सिंबल यानी कि राज्य चिन्ह क्या था? काउ। ये शैविज्म को फॉलो करते थे, शैवाइट थे। लक्ष्मी नारायण टेंपल जो है बैजनाथ का, वो चंद चंद रूलर्स ने ही बनवाया था। इन्होंने लैंड सेटलमेंट स्टार्ट करा चंद रूलर्स के वक्त ही। क्या हुआ? लैंड सेटलमेंट स्टार्ट हुआ।
भूमि निर्धारण का कार्य स्टार्ट हुआ और विलेज हेड का अपॉइंटमेंट भी इन्हीं के वक्त शुरू हुआ। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि उत्तराखंड में विलेज हेड का अपॉइंटमेंट और लैंड सेटलमेंट किसके द्वारा किया गया? वो किया गया हमारा चंद रूलर्स के द्वारा, विलेज हेड यानी कि ग्राम प्रधान। कुछ इंपॉर्टेंट किले जो कि कुमाऊं के हैं, जैसे खगमाड़ा किला, ये अल्मोड़ा में है, राजा भीष्मचंद के द्वारा बनाया गया है। गोलाचौड़ का किला चंपावत में है, राजा गौरिल के द्वारा बनाया गया है। लाल मंडी का किला जिसे फोर्ट मोयरा भी कहते हैं, और ये इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा गया है और ये भी पूछा गया है। ठीक है, लाल मंडी का किला भी अल्मोड़ा में है, ये राजा कल्याण चंद्र के द्वारा बनवाया गया है। राजबुंगा का किला चंपावत में है, ये राजा सोमचंद के द्वारा बना गया, बनाया गया है। और बौलकीगढ़ का किला, बाउलकीगढ़ का किला जिसे लंदन फोर्ट कहा गया है ब्रिटिशर्स के द्वारा, ये पिथौरागढ़ में है और ये गोरखाओं द्वारा बनाया गया है। नैथड़ा का किला अल्मोड़ा में है, गोरखाओं द्वारा बनाया गया है। सिरमौली का किला लोहाघाट में है, चंपावत डिस्ट्रिक्ट में। बाणासुर का किला, बाणासुर का किला चंपावत में है, ये दैत्य राजा बाणासुर ने बनाया है, ठीक है। और लोकल भाषा में इसे मरकोट का किला भी कहा जाता है, ठीक है। फिर हमारी यहाँ पर कुमाऊं की चांद डायनेस्टी खत्म होती है, कुमाऊं का मध्यकाल शुरू खत्म होता है और परमार डायनेस्टी देखते हैं हम, गढ़वाल की परमार राजवंश। परमार जो थे वो गुज्जर, गुज्जर कहाँ के थे? वो गुज्जर देश से थे। गुज्जर देश के पंवार वंशीय कनकपाल नामक युवक यहाँ पर तीर्थटन के लिए आए थे, यानी कि गढ़वाल घूमने आए थे। तो यहाँ के जो गढ़ी किंग थे सोनपाल, उन्होंने अपनी बेटी का विवाह कनकपाल से कर दिया और कनकपाल को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। फिर कनकपाल ने 688 ईस्वी में चांदपुर गढ़ में, चमोली में, ये पूछा जाता है चांदपुर गढ़ कौन सा एरिया है? चमोली, ठीक है। फिर कनकपाल ने 688 ईस्वी में चांदपुर गढ़ में, जो कि चमोली में है, परमार डायनेस्टी की नींव रखी। और इनके रूलर, इसके बाद ये जो इनके रूलर हैं चांद डायनेस्टी में कुल साठ राजा हुए, पर इस वंश में सात जो थर्टी सेवेंथ राजा थे अजय पाल, उनसे पहले वाले राजाओं का कोई भी उल्लेख नहीं मिलता। तो हम अजय पाल से ही पढ़ना शुरू करते हैं। हमें ये पता है कनकपाल ने इस, इस वंश की नींव रखी और शुरुआत करते हैं हम अजय पाल से पढ़ने की, ठीक है। यहाँ पे साठ राजा हुए, पर अजय पाल जो है वो थर्टी सेवेंथ है, इनसे पहले वाले राजाओं का कुछ भी मेंशन नहीं है। अजय पाल ने क्या करा, यहाँ के जो छोटे छोटे गणपति, अभी हमको पता है कि हमारा जो गढ़वाल था ना वो गढ़ों में विभाजित था। तो अजय पाल ने क्या करा, यहाँ के जो छोटे छोटे गणपति थे उनको हराया और एक बड़े राज्य की स्थापना करी और अपनी कैपिटल चांदपुर गढ़ से हटाकर श्रीनगर शिफ्ट कर दी तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। इन्होंने वहां पे एक महल भी बनवाया, ठीक है, वहां पे एक महल भी बनवाया और देवलगढ़ में इन्होंने देवलगढ़ में अपने लिए एक महल भी बनवाया और इसमें इनकी मुख्य डेटी राज राजेश्वरी देवी की स्थापना करी।
ठीक है, इन्होंने वहाँ पर अपनी मुख्य डेटी राज राजेश्वरी देवी की स्थापना करी, अपनी कुल देवी। यहाँ पर ये माना जाता है कि जो अजय पाल थे गोरखनाथ पंथ के फॉलोअर थे, यानी कि गोरखनाथ पंथ के अनुयायी थे। सहजपाल ये अकबर के समकालीन थे। फिर आते हैं बालभद्र शाह। बालभद्र शाह ने अपने नाम के पीछे शाह टाइटल लगाया और ये शाह टाइटल हर राजा के, हर राजा, अब हर राजा लगाएगा बालभद्र शाह के बाद आने वाला। बालभद्र शाह से पहले पाल पाल लगता था टाइटल में, पर अब पर अब शाह टाइटल लगेगा। ठीक है? बालभद्र शाह परमार शासक बने, जिसने अपने नाम में, नाम के आगे शाह की उपाधि जोड़ी। अब बालभद्र शाह के बाद यह उपाधि परंपरा रूप में हो गई। मान शाह आते हैं, इनके समय पे कुमाऊं रूलर्स ने यहाँ पर सात बार अटैक करा, यानी कि सात बार आक्रमण करने की कोशिश करी पर फेल हो गए। इनके सेनापति नंदी ने चंपावत को कैप्चर कर लिया था, यानी कि चंपावत को जीत लिया था। फिर आते हैं श्याम शाह। श्याम शाह का उल्लेख हमें जहांगीर नामा में मिलता है। फिर आते हैं महीपत शाह। महीपत शाह ने गर्भ भंजक की उपाधि ली और इन्होंने तिब्बत पर तीन बार आक्रमण किया। ये कुमाऊं के युद्ध में शहीद हो गए। फिर आते हैं पृथ्वीपति शाह। पृथ्वीपति शाह जब राजा बनते हैं तो महज सात साल के होते हैं और तो फिर इनकी जो माता होती है क्वीन कर्णावती, वो इनकी रक्षक बनती हैं, प्रोटेक्टर बनती हैं। 1635 में मुगल एम्परर शाहजहां के सैनिक नजावत खान, ठीक है, नजावत खान ने कुमाऊं गढ़वाल की जो दून वैली है उस पर आक्रमण कर दिया। तो क्वीन कर्णावती ने क्या करा, उनको बुरी तरीके से हराया और उनकी नाक कटवाने के ऑर्डर दे दिए। इस इंसिडेंस के बाद क्वीन कर्णावती को नाक कटी रानी के नाम से पुकारा जाने लगा। ठीक है, ये हम समझ गए कर्णावती के बारे में, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ठीक है गाइज, एक घंटे बाद हम सिर्फ टू मिनट्स का रेस्ट लेंगे। ओके, 1635 में समझ गए आप ये वाली घटना क्या है। 1635 में जो मुगल एम्परर शाहजहां थे, उनके जो कमांडर थे नजावत खान, सेनापति कमांडर नजावत खान, वो दून वैली पर आक्रमण कर देते हैं। पर क्वीन कर्णावती उनसे अच्छे से लोहा लेती हैं और उनको बुरी तरीके से हराती हैं और उनकी नाक काटने का ऑर्डर दे देती हैं, आदेश दे देती हैं। ठीक है, इस इंसिडेंस के बाद क्वीन कर्णावती को नाक कटी रानी के नाम से पुकारा जाने लगा। ठीक है, पृथ्वीपति शाह दारा शिकोह के बेटे सुलेमान शिकोह को uttrakhand में आश्रय देते हैं, अपने राज्य में आश्रय देते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर है कि किस राजा ने दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह को अपने शरण, अपने, अपने राज्य में आश्रय दिया, पृथ्वीपति शाह। या फिर पृथ्वीपति शाह ने किसको गढ़वाल राज्य में आश्रय दिया, सुलेमान शिकोह, जो कि दारा शिकोह के पुत्र थे। ठीक है, मेदनी शाह ने जो पृथ्वीपति शाह के इस घटना से क्या हुआ, फिर मेदनी शाह ने जो पृथ्वीपति शाह के बेटे थे सुलेमान शिकोह को वापस दिल्ली भिजवा दिया। ठीक है, अपने अपने पिताजी के विश के अगेंस्ट जाके, यानी कि अपने पिताजी की इच्छा के विरुद्ध जाके पृथ्वीपति शाह ने गुस्से में आकर मेदनी शाह को ज़िले राज्य से बाहर जाने के आदेश दे दिए और फिर ये मेदिनी शाह जो है दिल्ली चले जाते हैं और वहीं पे इनकी मृत्यु हो जाती है। फतेह शाह जो कि पृथ्वीपति शाह के बेटे तो नहीं थे, क्योंकि बेटों को तो बेटे को तो उसने कहाँ भेज दिया? दिल्ली भेज दिया, ठीक है। फतेह शाह जो कि जो इनके पुत्र थे, ठीक है, इनके ग्रैंडसन थे, किनके? पृथ्वीपति शाह के, ग्रैंडसन ऑफ़ पृथ्वीपति शाह, ठीक है। ये आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं क्रोनोलॉजी के लिए बता रही हूँ आपको, क्योंकि मेदिनी शाह को उन्होंने दिल्ली भेज दिया, अपने राज्य से निकाल दिया, तो अब उनके पोते पृथ्वी फतेह शाह गद्दी पर बैठते हैं। ये बहुत प्रतापी और कला प्रेमी राजा थे, नाग नाथ पंथ के अनुयायी थे। इन्होंने पोंटा और जौनसार का एरिया को कब्जे में लिया था, सहारनपुर और सहारनपुर पर भी अटैक कर कर फतेहपुर सिटी का क्या करा था, स्टैब्लिशमेंट किया था, फतेहपुर सिटी बसाई थी। इनके राज्य में नौ रत्न रहते थे, जैसे कि अकबर के राज्य में रहते थे ना, वैसे ही इनके राज्य में भी नौ रत्न रहते थे। और ये भी UKPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि किसके राज्य में नौ रत्न रहते थे, फतेह शाह। सिख गुरु गुरु राम राय को इन्होंने देहरादून में गुरुद्वारा बनाने के लिए इनवाइट भी किया था। फिर आते हैं प्रदीप शाह। प्रदीप शाह का रूल बहुत पीसफुल और एकदम क्या था, गौरवशील था। ललित शाह आते हैं। ललित शाह के वक्त, उस वक्त जो कुमाऊं के दीपचंद थे, जो कि the then Kumaon king Deepchand के जो मिनिस्टर थे हर्षदेव जोशी ने ललित शाह को कुमाऊं पर अटैक करने के लिए इनवाइट करा। देखिए कंफ्यूज नहीं होना है, हम समझते हैं। ललित शाह राज्य में आते हैं, किसके? गढ़वाल के। गढ़वाल के परमार किंग है ये ललित शाह राज्य में आते हैं। तो उस वक्त कुमाऊं में कौन है? राजा दीपचंद है। कुमाऊं में इस वक्त चांद डायनेस्टी ही है, ठीक है। कुमाऊं में कौन है? राजा दीपचंद है। उनके एक मंत्री हैं जिसका नाम है हर्षदेव जोशी। हर्षदेव जोशी ललित शाह को न्योता देते हैं कि आप कुमाऊं में आक्रमण कीजिए। ये कुमाऊं पे आक्रमण करते हैं, कुमाऊं को अपने कब्जे में कर लेते हैं और अपने दूसरे बेटे प्रद्युमन शाह, यानी कि अपने छोटे बेटे प्रद्युमन शाह को कुमाऊं की गद्दी पर बैठा देते हैं और कुमाऊं से वापस आते वक्त ही ललित शाह की मृत्यु हो जाती है। फिर प्रद्युमन शाह अपने पिता की मृत्यु के बाद और अप, आ, अपने सॉरी अपने अपने बड़े भाई की मृत्यु के बाद, जो कि इनका बड़ा भाई था जयकृत शाह। देखिए जयकृत शाह के बारे में आपको जानने की कोई जरूरत नहीं है, आपको बस ये जानना है कि ललित शाह के बाद ललित शाह के बाद और प्रद्युमन शाह से पहले कुमाऊं गढ़वाल की गद्दी पे थोड़े समय के लिए जयकृत शाह बैठते हैं, ठीक है। जयकृत शाह और और क्या कहते हैं इनमें प्रद्युमन शाह में ना ताल्लुकात अच्छे नहीं होते हैं, ठीक है। तो प्रद्युमन शाह तो अभी कहाँ पर है? कुमाऊं में है, और जयकृत शाह कहाँ पे है? गढ़वाल में है। फिर क्या होता है, जयकृत शाह की मृत्यु के बाद प्रद्युमन शाह गढ़वाल की गद्दी संभाल लेते हैं।
इनके समय बहुत सारे इंटरनल फैमिली कॉन्फ्लिक्ट्स होते रहे, ठीक है। गोरखाओं का भी इन्वेजन हुआ सत्रह सौ इक्यानवे में, 1791 में, 1790 में गोरखाओं ने कुमाऊं पर तो कब्जा कर लिया था, ये हम देख चुके हैं बैटल ऑफ हवालागढ़ के बाद, ठीक है। सत्रह सौ इक्यानवे में गोरखाओं ने गढ़वाल पर भी आक्रमण करना चाहा पर हार गए, ठीक है। बैटल ऑफ लंगूरपुर में ये हार गए। फरवरी 1803 में, ये तो प्रद्युमन शाह के बारे में बस इतना ही था, ज्यादा आपको ध्यान नहीं रखना है। फरवरी 1803 में <coughs> अमर सिंह थापा और हस्तीदल चतुरिया ने क्या करा, गोरखाओं के, गोरखाओं का जो अटैक था उसको लीड किया और क्या करा, गढ़वाल का मेजर पार्ट को अपने कब्जे में कर लिया और प्रद्युमन शाह वहां से प्लेन्स की तरफ चले गए, यानी कि कहां पर चले गए, मैदानों की तरफ चले गए प्रद्युमन शाह, ठीक है। 14 मई 1804, बहुत इंपॉर्टेंट डेट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये आपका एक क्वेश्चन है, ठीक है, और ये प्रीवियस ईयर में भी पूछा गया है और अब भी पूछा जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। बैटल ऑफ खुरबुरा होती है प्रीवियस ईयर, यानी कि डेट समय भी बता देती हूँ, 2016। 1804 में 14 मई को बैटल ऑफ खुरबुरा होती है। खुरबुरा देहरादून में एक इलाका है, एक जगह है खुरबुरा, जहाँ पे आज पलटन बाजार है ना uttrakhand, देहरादून का, वहीं पे वही खुरबुरा का क्षेत्र है। बैटल ऑफ खुरबुरा होती है प्रद्युमन शाह और गोरखाओं के बीच, और ये भी पूछा गया है किसके बीच, प्रद्युमन शाह और गोरखाओं के बीच बैटल ऑफ खुरबुरा होती है। यहाँ पर प्रद्युमन शाह वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं। अब गढ़वाल और कुमाऊं के सारे राज्य पर गोरखाओं का कब्जा हो गया। कुमाऊं पर तो हो गया था 1790 में ही, किसके बाद, बैटल ऑफ हवालागढ़ के बाद। गढ़वाल पर कब्जा हो गया 1804 में, किसके बाद, बैटल ऑफ खुरबुरा के बाद, ठीक है। ये दोनों चीजें हमें याद रखनी है। फिर आते हैं गद्दी पर सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह कंटिन्यूसली ट्राई करते रहते हैं गोरखाओं से राज्य को मुक्ति दिलाने के लिए, इसीलिए इन्होंने ब्रिटिशर्स को यहाँ पर इनवाइट कर दिया और लॉर्ड हेस्टिंग्स ने अपनी ब्रिटिश आर्मी भेज दी गोरखाओं के खिलाफ 1814 में। गोरखाओं को, गोरखाओं से गढ़वाल को मुक्ति दिलाई 1815 में और गोरखाओं रूल का गढ़वाल में अंत हो गया, ठीक है। सुदर्शन शाह ने अपनी कैपिटल शिफ्ट कर दी श्रीनगर से टिहरी 28 दिसंबर 1815 को, ठीक है। गढ़वाल परमार राजाओं के वक्त लिखे गए कुछ काव्य, जैसे कि मनोदय काव्य, गृह राज्य वंश काव्य, सुदर्शन काव्य, सुदर्शनोदय काव्य, ठीक है, ये सबसे पुराना काव्य है मनोदय काव्य, ठीक है, ये एंशिएंट है और किंग मानशाह के वक्त लिखा गया है पोएट भरत द्वारा, यानी कि कवि भरत द्वारा। कुछ इंपॉर्टेंट रूलर्स सुदर्शन शाह के बाद जो आए हैं, भवानी शाह, प्रताप शाह, इन्होंने टिहरी में इंग्लिश शिक्षा की शुरुआत करी। सर कीर्ति शाह अठारह में इन्हें सीएसआई का ऑनर दिया गया ब्रिटिशर्स द्वारा। नरेंद्र शाह, इनके वक्त जन आंदोलन शुरू हुआ, ठीक है, और प्रजामंडल की स्थापना हुई।
फ्रीडम मूवमेंट स्टार्ट हुआ और टिहरी स्टेट का अंत के लिए लोगों ने आवाज़ उठाई, यानी कि अब टिहरी राज्य को खत्म कर देना चाहिए। फिर आते हैं मान, मानवेंद्र शाह। मानवेंद्र शाह लास्ट रूलर है परमार डायनेस्टी के। इसके बाद टिहरी का विलय इंडियन रिपब्लिक में हो जाता है एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को, यानी कि भारत के गणतंत्र गणराज्य में, गणतंत्र में टिहरी राज्य का भी विलय हो जाता है। टिहरी एक प्रिंसली स्टेट थी, एक रियासत थी, जिसका एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को विलय हो गया। ये थी हमारी मेडिवल हिस्ट्री। अब हम पढ़ते हैं modern history, but with just a minute, just a break of two minutes. ठीक है, दो मिनट का मैं आपको ब्रेक दे रही हूँ, आप भी प्लीज पानी वानी पी लीजिएगा, फिर हम शुरू करते हैं। चलिए शुरू करें। आइए अब हम आधुनिक काल देखेंगे उत्तराखंड का। आधुनिक काल में सबसे पहले हम देखेंगे गोरखाओं के शासन के बारे में। गोरखा नेपाल के थे, ठीक है, जो कि बहुत लड़ाकू और साहसी थे। इन्होंने कुमाऊं के चंद चंद शासकों की कमजोरी का लाभ उठाते हुए 1790 में अल्मोड़ा पर अपना आधिपत्य हासिल कर लिया। फिर उसके बाद गढ़वाल पर इन्होंने आक्रमण करके 1804 में गढ़वाल को भी अपने अधिकार में ले लिया। कर्नल गार्डनर और कर्नल निकोलस द्वारा अप्रैल 1815 में अल्मोड़ा को गोरखाओं से वापस लिया गया और जनरल ऑक्टरलोनी के द्वारा 15 मई 1815 में फोर्ट मलाओ फोर्ट मलाओ को भी ले लिया गया अमर सिंह थापा से। ठीक है 1814 में गढ़वाल का कंट्रोल भी अपने हाथ में ले लिया गया गोरखाओं को हरा के। 27 27 अप्रैल 1815 में कर्नल गार्डनर और नेपाली गोरखा राजा बाम शाह के द्वारा एक ट्रीटी की साइन होती है, जो कि गोरखाओं के कंट्रोल को कुमाऊं पे से हटा दिया गया और ब्रिटिशर्स को दे दिया गया।
याद ध्यान फिर से रिपीट कर देती हूँ। कर्नल गार्डनर और नेपाल के राजा बामशाह के द्वारा एक संधि साइन होती है। इस संधि में क्या था कि जो कुमाऊं का कंट्रोल था वो गोरखाओं के से हटाकर ब्रिटिशर्स को दे दिया जाएगा। 28 नवंबर 1815 को ऐतिहासिक संधि सगौली की संधि होती है, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पूछा गया है, ठीक है। सगौली की संधि होती है गोरखाओं और ब्रिटिशर्स के बीच। सगौली एक जगह है चंपारण डिस्ट्रिक्ट बिहार में। 1816 में ब्रिटिशर्स काठमांडू पे अटैक कर देते हैं। क्यों अटैक करते हैं? क्योंकि गोरखाओं ने ना सगौली की संधि मानने से इनकार कर दिया था, ठीक है। सगौली की संधि मानने से इनकार कर दिया था, इसलिए 1816 में ब्रिटिशर्स ने काठमांडू पर अटैक कर दिया। मार्च 1816 में गोरखाओं ने सगौली की संधि को मान लिया, यानी कि एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है, डन। चलिए, गोरखाओं का रूल अंत होता है। कुमाऊं में 1790 से लेकर 1815 तक गोरखाओं का रूल रहा, 25 साल का। गढ़वाल में 1804 से लेकर 1814 तक साढ़े दस साल का रूल रहा, ठीक है। गोरखाओं का क्रूरतापूर्ण रूल को uttrakhand में गोरख्याली नाम से पुकारा जाता है, लोकल लैंग्वेज में, यानी कि लोक भाषा में, और ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। गोरखाओं के क्रूरतापूर्वक रूल को गोरख्याली नाम से पुकारा जाता है। फिर हम इसके बाद देख लेते हैं अंग्रेजी शासन, ठीक है, ब्रिटिश रूल। टिहरी राज्य के अलावा सिर्फ टिहरी रियासत को छोड़कर अन्य क्षेत्रों पर नॉन रेगुलेशन प्रांत बनाकर उसको उत्तरी पूर्वी प्रांत का भाग बना दिया गया। टिहरी रियासत को छोड़कर बाकी पूरा एरिया कुमाऊं और गढ़वाल का नॉन रेगुलेशन प्रोविंस बनाकर उसे नॉर्थ ईस्टर्न प्रोविंस का पार्ट बना दिया गया और पहले कमिश्नर नियुक्त किए गए कर्नल ई गार्डनर। ये भी UKPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। पहले कमिश्नर नियुक्त किए गए colonel E Gardiner. Kumaon district को कुछ समय बाद एक एडमिनिस्ट्रेटिव इनकन्वीनियंस के चलते हुए दो पार्टों में डिवाइड कर दिया गया। सॉरी, कुमाऊं जिले का, अब ये देखिए नॉन रेगुलेशन प्रोविंस है, उसे नॉर्थ ईस्टर्न प्रोविंस का भाग बना दिया गया। पहले कमिश्नर कौन बने? कर्नल ई गार्डनर। अब कुमाऊं जिले की इन्होंने क्या करी, इन्होंने स्थापना करी। क्यों? क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव इनकन्वीनियंस को देखते हुए कुमाऊं का कुमाऊं परिषद बनाई गई, ठीक है, कुमाऊं जनपद बनाया गया। और गढ़वाल नरेशों द्वारा दिए गए क्षेत्र को कुमाऊं का एक परगना बना दिया। जबकि देहरादून को क्या करा, सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट में मर्ज कर दिया, यानी कि सहारनपुर जनपद में मर्ज कर दिया 1817 में। दो पॉलिटिकल यूनिट, दो राजनीतिक प्रशासनिक इकाइयों में गठित हो गया uttrakhand, जैसे कि एक था कुमाऊं जनपद और एक था टिहरी स्टेट। कुमाऊं जनपद में गढ़वाल के एरियाज भी हैं जिन्हें कुमाऊं का परगना बना दिया गया था, ठीक है। कुछ डेट्स याद रखेंगे। 1840 में ब्रिटिश गढ़वाल का हेडक्वार्टर श्रीनगर से हटकर पौड़ी शिफ्ट कर दिया गया और पौड़ी को भी एक सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया। अब देखना है अठारह सौ आ, क्या करा इन्होंने? 1817 में इन्होंने कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट बनाई। 1840 में इन्होंने अपना हेडक्वार्टर श्रीनगर से हटाकर पौड़ी शिफ्ट करा और पौड़ी डिस्ट्रिक्ट बनाई, ठीक है। तो अठारह में नैनीताल को कुमाऊं मंडल का, यानी कि कुमाऊं जो कमिश्नरी है, उसका हेडक्वार्टर बना दिया गया नैनीताल को। और आज भी कुमाऊं मंडल का हेडक्वार्टर नैनीताल है और गढ़वाल मंडल का हेडक्वार्टर पौड़ी है। अठारह से लेकर अठारह सौ इक्यानवे तक कुमाऊं मंडल में दो डिस्ट्रिक्ट रही कौन कौन सी? कुमाऊं और पौड़ी। कुमाऊं मंडल, कुमाऊं कमिश्नरी में दो डिस्ट्रिक्ट है कौन कौन सी? कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट और पौड़ी डिस्ट्रिक्ट। कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट में सब कुछ है गढ़वाल के एरियाज़ भी हैं और पौड़ी डिस्ट्रिक्ट है अलग से। अठारह सौ इक्यानवे में कुमाऊं का, कुमाऊं को फिर से डिवाइड किया गया, अल्मोड़ा और नैनीताल डिस्ट्रिक्ट बनाई गई। कब? अठारह सौ इक्यानवे में दो डिस्ट्रिक्ट और बनती हैं, अल्मोड़ा और नैनीताल। उन्नीस सौ सैंतालीस तक 1947 तक कुमाऊं मंडल में अल्मोड़ा, नैनीताल और पौड़ी है, ठीक है। फिर क्या किया गया? अठारह सौ इक्यानवे में नॉन रेगुलेशन प्रांत का सिस्टम को खत्म करा गया और उन, खत्म करा गया। फिर 1902 में आगरा और अवध के संयुक्त प्रांत को उत्तरांचल में, उत्तरांचल को भी उसी का हिस्सा बना दिया गया। आगरा और अवध के संयुक्त प्रांत को बनाया गया और उत्तरांचल का, उत्तरांचल को भी उसी का हिस्सा बना दिया। 1937 में उत्तरांचल को उत्तर प्रदेश का एक, एक क्या बनाया गया? पार्ट बनाया गया, यानी कि उस वक्त उत्तर प्रदेश का क्या नाम था? यूनाइटेड प्रोविंस, संयुक्त प्रांत का एक हिस्सा बनाया गया। 1950 में uttrakhand को उत्तर प्रदेश का पार्ट बनाया गया, ठीक है। 1904 में उत्तरांचल को हिल स्टेट का दर्जा मिला, नैनीताल गैजेट में प्रकाशित हुआ फिर, ठीक है। ये कुछ ऊबड़ खाबड़ डेट्स है, मैं जानती हूँ आप, आपको क्रोनोलॉजी समझ में नहीं आई होगी, पर चिंता मत कीजिए, आपको बस ये याद रखनी है कि पहले, सबसे पहले क्या होता है, कुमाऊं जनपद का गठन होता है, देहरादून जनपद में शामिल कर देते हैं। सबसे पहले क्या होता है, कुमाऊं जनपद का गठन होता है, ठीक है। फिर क्या होता है, देहरादून को सहारनपुर जनपद में शामिल कर देते हैं। यहाँ पे दो राजनीतिक इकाइयां कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट और टिहरी स्टेट हैं अभी तक। अभी तक क्या है, कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट है और टिहरी स्टेट है, ठीक है। सिर्फ दो, दो इकाइयां हैं यहाँ पर, कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट, टिहरी स्टेट। इसके बाद क्या हुआ, 1840 में ब्रिटिश गढ़वाल के हेडक्वार्टर श्रीनगर से पौड़ी शिफ्ट कर दिए गए। पौड़ी को भी एक सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया, यानी कि 1817 में तो कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट बनी, 1840 में पौड़ी डिस्ट्रिक्ट बनी। अठारह सौ चौवन में नैनीताल को कुमाऊं मंडल का हेडक्वार्टर बनाया गया। अठारह सौ चौवन से लेकर अठारह सौ इक्यानवे तक कुमाऊं मंडल में अभी तक दो डिस्ट्रिक्ट हैं, कुमाऊं और पौड़ी। फिर कुमाऊं को फर्दर डिवाइड किया गया अठारह सौ इक्यानवे में, अल्मोड़ा और नैनीताल डिस्ट्रिक्ट बनाई गई। अब कुमाऊं मंडल में कौन कौन से हैं, अल्मोड़ा, नैनीताल और पौड़ी, ठीक है। फिर नॉन रेगुलेशन प्रांत का सिस्टम को खत्म करा गया, आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत बनाया गया और उत्तरांचल को भी उसी का भाग बनाया गया। फिर उत्तरा, उत्तरांचल को उन्नीस सौ सैंतीस में संयुक्त प्रांत का भाग बनाया गया। 1950 में भी uttrakhand को उत्तर प्रदेश का भाग बनाया गया। और 1904 में एक घटना और होती है, नैनीताल गजट में इस क्षेत्र को हिली स्टेट का नाम दिया गया। इस क्षेत्र को हिली स्टेट का नाम दिया गया कहाँ पर, नैनीताल गजट में।
I hope it is clear, no more confusions now. Let's move towards the next. अब दूसरी जगह चलते हैं, एक मिनट, ठीक है। हाँ, फिर अब देखते हैं हम उत्तराखंड, उत्तराखंड में जो स्वतंत्र, भारत का स्वतंत्रता आंदोलन था उसमें राज्य के लोगों का योगदान, role of Uttarakhand in India's independence movement. सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन क्रांति, अठारह सौ सत्तावन क्रांति का उत्तराखंड में इतना कोई मेजर इम्पैक्ट नहीं रहा, फिर भी कुछ कुछ इम्पैक्ट था। कालू मेहरा जो चंपावत के थे, इन्होंने एक सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन, एक गुप्त संगठन का आ, आ, क्या करा, गठन करा क्रांतिवीर नाम से, और इन्होंने उत्तराखंड में अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन शुरू करा। कालू मेहरा को उत्तराखंड के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी होने का गौरव प्राप्त है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और UKPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। कालू मेहरा को प्रथम स्वतंत्रता सेनानी होने का गौरव प्राप्त है। 17 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को लगभग 1000 लोगों ने हल्द्वानी पर कब्जा कर लिया। 1870 में, 1870 में अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब, क्लब की स्थापना हुई। अब गाइस जितना भी मैं न्यूज़पेपर या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताऊँगी वो आपको ध्यान से देखना है, सुनना है, बिकॉज क्वेश्चन वहाँ से आते हैं। और डिबेटिंग क्लब से तो अभी तक क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा भी जा चुका है और अल्मोड़ा न्यूज़पेपर से भी पूछा जा चुका है, ठीक है। 1870 में, 1870 में डिबेटिंग क्लब की स्थापना होती है अल्मोड़ा में, और 1871 में अल्मोड़ा न्यूज़पेपर की स्थापना होती है, ठीक है। अल्मोड़ा न्यूज़पेपर का पब्लिकेशन स्टार्ट होता है। 1886 में ज्वालादत्त जोशी और दो अन्य नेताओं के द्वारा कोलकाता सेशन में पार्ट लिया जाता है कांग्रेस का। जो आईएनसी कांग्रेस है ना, जो, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है, <coughs> आप सब जानते हैं अठारह में इंडियन नेशनल कांग्रेस का गठन होता है ए ओ ह्यूम द्वारा, ठीक है। इसका सबसे पहला सेशन कहाँ होता है? बॉम्बे में। अब 1886 में इसका कोलकाता अधिवेशन होता है, यानी कोलकाता का सेशन होता है, ठीक है। तो इस सेशन में ज्वालादत्त जोशी और दो अन्य नेताओं ने भाग लिया। ये पूछ लिया जाता है कि किसके द्वारा कोलकाता सेशन में पार्ट लिया गया, तो आपको याद रखना है ज्वालादत्त जोशी। 1903 में, 1903 में हैप्पी क्लब की स्थापना होती है गोविंद बल्लभ पंत के द्वारा। 1911 से लेकर 1917 तक एक सीरियस प्रोटेस्ट होता है राज्य में फॉरेस्ट पॉलिसी यानी कि वन नीति के अगेंस्ट, यानी कि एक बहुत गंभीर आंदोलन चलाया जाता है राज्य में जो ब्रिटिशर्स हैं उनकी वन नीति के विरोध में। 1912 में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना होती है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगेन। 1912 में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना होती है। 1914 में विक्टर मोहन जोशी, बद्रीदत्त पांडे, चिरंजी लाल और हेमचंद के द्वारा होम रूल लीग चलाई जाती है राज्य में, ठीक है। 1916 में, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि राज्य में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई।
1916 में गांधी जी देहरादून पधारते हैं, ठीक है। 1916 में ही कुमाऊं परिषद की स्थापना होती है, ठीक है। किसके किसके कंट्रीब्यूशन के द्वारा? जीबी पंत, हरगोविंद पंत और बल्लभ बद्रीदत्त पांडे। 1926 में कुमाऊं परिषद की, कुमाऊं परिषद को अल्मोड़ा कांग्रेस में मर्ज कर दिया जाता है, ठीक है। अब freedom movement in Garhwal is started late as compare to Kumaon. Kumaon की अपेक्षा गढ़वाल में जो स्वतंत्रता आंदोलन है वो थोड़ा सा लेट शुरू हुआ, ठीक है। 1918 में गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना हुई। याद रखिएगा अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना 1912 में हो चुकी है। 1918 में अल्मोड़ा गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना की गई बैरिस्टर मुकुंदीलाल, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा के द्वारा, ठीक है। गढ़वाल कांग्रेस कमेटी बनाई गई बेसिकली, ठीक है, गढ़वाल कांग्रेस कमेटी बनाई गई। 1919 में इन्होंने अमृतसर सेशन में कांग्रेस के पार्ट लिया था, ठीक है। अमृतसर अमृतसर सेशन जो था कांग्रेस का 1919 में, जब यहाँ 1919 में दो इंपॉर्टेंट घटनाएँ इंडिया के एस्पेक्ट में भी होती हैं, अब याद आ गया तो रिवाइज कर ही लेते हैं। एक तो जलियांवाला बाग में से कर, ठीक है, 13 अप्रैल 1919, और एक रॉलेट एक्ट, रॉलेट एक्ट। और इसी के बाद गांधी जी क्या चलाते हैं, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ठीक है। इन्हीं दो घटनाओं के बाद गांधी जी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाते हैं। तो जो अमृतसर अधिवेशन था कांग्रेस का, उसमें बैरिस्टर मुकुंदी लाल और अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा ने भाग लिया, ठीक है। 14 जून से 2 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस तक गांधी जी और जवाहरलाल नेहरू ने कुमाऊं की कुमाऊं की क्या करी, यात्रा करी। और इसी समय अपने 12 दिन के आवास के दौरान गांधी जी ने गीता पर अपनी क्या लिखी, टिप्पणी लिखी या फिर कमेंट्री लिखी, जिसका नाम था अनाशक्ति योग, कौसानी में। और गांधी जी ने कौसानी को स्विट्जरलैंड ऑफ इंडिया कहा। ये भी UKPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और ये भी UKPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। गीता, गांधी जी ने अपनी टीका कहाँ लिखा गीता पर, अनाशक्ति योग नाम का, कौसानी में, ठीक है। और कौसानी को गांधी जी ने स्विट्जरलैंड कहा भारत का। 16 अक्टूबर से 24 अक्टूबर तक गांधी जी ने बहुत सारी सभाएँ आयोजित करी गढ़वाल क्षेत्र में भी। 26 जनवरी 1930 को टिहरी स्टेट के अलावा पूरे uttrakhand में तिरंगा फहराया गया अलग-अलग जगहों पर। क्यों फहराया गया तिरंगा? क्योंकि उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन होता है, लाहौर सेशन होता है, जिसमें जवाहरलाल नेहरू अध्यक्षता कर रहे होते हैं। और इस वक्त हमें क्या, हमारे इस अधिवेशन में क्या कहा गया कि हम 26 जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर तिरंगा फहराएँगे। तो उसी के समर्थन में राज्य में भी विभिन्न विभिन्न जगहों पर तिरंगा फहराया गया। गांधी जी की दांडी मार्च पर गांधी जी की दांडी मार्च में अठहत्तर सत्याग्रहियों में से तीन जो थे वो उत्तराखंड से थे। कौन कौन थे? ज्योतिराम कांडपाल, भैरव दत्त जोशी, गोरखा वीर खड़क बहादुर। ठीक है 1930 में पहली पॉलिटिकल मीटिंग, ब्रिटिश गढ़वाल की पहली पॉलिटिकल मीटिंग कहाँ होती है? दुगड्डा में होती है। दुगड्डा में नेशनल होटल, राष्ट्रीय होटल जो कि पंडित धनीराम मिश्र का था, ठीक है, यहाँ पर ये मीटिंग होती है और यहीं पर उत्तराखंड उत्तराखंड में जो नेशनल मूवमेंट था उसका ब्लूप्रिंट तैयार करा गया। ठीक है, तेईस अप्रैल 1930 में पेशावर कांड हो जाता है, पेशावर इंसिडेंट हो जाता है, जिसमें वीर चंद्र सिंह गढ़वाली जो कि दो बटा अट्ठारह गढ़वाल राइफल के एक सैनिक थे, वो निहत्थे अफगान सैनिकों पर गोली चलाने से मना कर देते हैं। इस इससे इस इंस्पायर होकर, इससे प्रेरित होकर मोतीलाल नेहरू समस्त देश में गढ़वाल दिवस मनाने की वो करते हैं, घोषणा करते हैं। 1930 में ही गड़ोदिया स्टोर डकैती कांड होता है, किसके द्वारा? भवानी सिंह के द्वारा और अन्य युवाओं, अन्य युवा आंदोलनकारियों के द्वारा। 1937 में गांधी आश्रम की स्थापना होती है सोमेश्वर में, किसके द्वारा? संत शांतिलाल त्रिवेदी के द्वारा। पर 2 सितंबर 1942 को इस गांधी आश्रम पर ताले लगा दिए जाते हैं ब्रिटिश कमिश्नर द्वारा। फिर भारत छोड़ो आंदोलन में अगस्त 1942 में उत्तराखंड में बहुत जगह जगह आंदोलन होते हैं, ठीक है। देघाट अल्मोड़ा में हीरामणि, हरिकृष्ण बद्रीदत्त और कांडपाल शहीद हो जाते हैं पुलिस फायरिंग में। 25 अगस्त 1942 में अल्मोड़ा के धमदो में, जो कि सालम के पास एक एरिया है, यहाँ पर दो मुख्य लीडर, दो मुख्य नेता टीका सिंह और नरसिंह की भी हत्या हो जाती है। 5 सितंबर 1942 में सल्ट क्षेत्र के कुमार में ब्रिटिश आर्मी लोगों पर फायर करती है, ठीक है, जिसमें गंगाराम और खीमा देव की हत्या हो जाती है। दो रियल, दो सगे भाई होते हैं ये, और कुछ लोग बैडली इंजर्ड हो जाते हैं, जिसमें चूड़ामणि और बहादुर सिंह थे, जो कुछ समय बाद इनका भी, ये भी शहीद हो जाते हैं। गांधी जी ने गांधी जी ने इस सल्ट एरिया को कुमाऊं का बारदौली भी कहा है, और ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। कुमाऊं का बारदौली किसे कहा जाता है? कुमाऊं का बारदौली सल्ट क्षेत्र को कहा जाता है, ठीक है। आज भी खुमाड़ में हर साल 5 सितंबर को शहीद स्मृति दिवस मनाया जाता है। नेशनल स्कूल, राष्ट्रीय स्कूल की स्थापना करी जाती है सदानंद कुकरेती द्वारा सिंगली गढ़वाल में, सिलांगी गढ़वाल में। प्रेम स्कूल की स्थापना करी जाती है देवकी नंदन पांडे और भगीरथ पांडे द्वारा ताड़ी खेत में, ठीक है। ये तो था हमारे उत्तराखंड उत्तराखंड से राष्ट्रीय आंदोलन में योगदान। अब कुछ महिलाओं का योगदान भी देख लेते हैं। महिलाओं के योगदान में सबसे ज्यादा योगदान महिलाओं का रहा सॉल्ट सत्याग्रह में, ठीक है, नमक सत्याग्रह में। नमक सत्याग्रह में विष्णु देवी शाह, कुंती वर्मा, जीवंती मंगला, रेवती ने तिरंगा फहराया कहाँ पर? नगर पालिका की बिल्डिंग पर अल्मोड़ा में, ठीक है। महिलाओं के बढ़ते योगदान को देखते हुए ब्रिटिश सरकार उनको दबाने की कोशिश करती रही, ठीक है। तो आठ महिलाओं को उनमें से उठाकर फतेहगढ़ जेल में डाल दिया गया और पद्मा जोशी को लखनऊ जेल में डाल दिया गया। ये भी UKPSC का क्वेश्चन है, ठीक है।
और ऑर्डर रिलीज़ करे गए, ऑर्डर निकाले गए कुंती वर्मा को ज़िंदा या मुर्दा पकड़ने के। ये भी UKPSC का प्रीवियस क्वेश्चन है कि किसको ज़िंदा या मुर्दा पकड़ने के ऑर्डर निकाले गए, वो थी कुंती वर्मा। समझ में आया? गुड। क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान ही, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही मालती देवी की अध्यक्षता में जो महिला रिलेटेड थी देश सेवक संगठन के, जो कौन कौन थी महिला थी, विद्या देवी, कुंती देवी, सरस्वती और भागीरथी, इन्होंने रेलवे की प्रॉपर्टी को क्षति पहुंचाई। इस वजह से इन सब महिलाओं को पकड़कर जेल में डाल दिया गया और पंद्रह पंद्रह वर्ष की क्या सुनाई गई, सजा सुनाई गई। 1941 में गांधी जी ने अपनी एक फॉरेन डिसाइपल यानी कि अपनी एक विदेशी शिष्या सरला बहन को उत्तराखंड भेजा, जिनका जिनका मूल नाम हाइलामन था, उन्हें अल्मोड़ा भेजा और यहाँ पर उन्होंने लक्ष्मी आश्रम की स्थापना करी। कहाँ पर? कौसानी में। लक्ष्मी आश्रम से दो सगी बहनें जुड़ी थी जिनका नाम था कमला और बसंती। गाइज ये भी UKPSC का प्रीवियस क्वेश्चन है, ठीक है। कमला और बसंती लक्ष्मी आश्रम से जुड़ी दो सगी बहनें थी जिन्होंने सर्वोदय का प्रचार प्रसार करा और ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। एक और फॉरेन डिसाइपल गांधी जी की जो कि थी मीरा बहन, इनका रियल नेम मैडलिन स्लेट था। इन्होंने पशुलोक की स्थापना करी ऋषिकेश में। ये था महिलाओं का योगदान हमारे राष्ट्रीय आंदोलन में। अब देखते हैं पत्र पत्रिकाओं का योगदान। अल्मोड़ा न्यूज़पेपर हर सप्ताह पब्लिश होता था 1871 से डिबेटिंग क्लब के द्वारा, जिसकी स्थापना 1870 में हुई थी, ठीक है। उन्नीस सौ, 1918 में इसी अल्मोड़ा न्यूज़पेपर के होली अंक में बद्रीदत्त पांडे ने कि कुछ कुछ खिलाफ क्या कर दिया था, ब्रिटिश कमिश्नर के खिलाफ कुछ टिप्पणी कर दी थी। इसके बाद इसका पब्लिकेशन बंद कर दिया गया। 1918 के सितंबर में ही बद्रीदत्त पांडे ने अल्मोड़ा के न्यूज़पेपर बंद होने के बाद एक शक्ति नाम के न्यूज़पेपर का मंथली पब्लिकेशन स्टार्ट कर दिया। 1905 में गिरजादत्त नेथानी के द्वारा, जो गढ़वाल यूनियन से एसोसिएट थे, गढ़वाली नामक न्यूज़पेपर की स्थाप-, पब्लिकेशन स्टार्ट कर दिया गया देहरादून से। उन्नीस सौ उनचालीस, 1939 को भक्त दर्शन और भक्त दर्शन भैरव दत्त के द्वारा कर्म भूमि लैंसडॉन से चलाया गया और एक मासिक पत्रिका यानी कि मंथली मैगजीन युगवाणी भी देहरादून से प्रकाशित होने लगी 1941 से। फिर आजाद हिंद फौज में योगदान। आजाद हिंद फौज में कुल सैनिकों के लगभग 12% सैनिक अकेले उत्तराखंड के थे। 12% soldiers of Azad Hind Fauj are from Uttarakhand, जिसमें बुद्धिशरण रावत जो थे वो पर्सनल सेक्रेटरी, सेक्रेटरी थे नेताजी के, ठीक है, निजी सहायक थे। पर, पितृशरण रतूड़ी जो थे कर्नल थे। सूबेदार लेफ्टिनेंट चंद्र सिंह नेगी कमांडर थे ऑफिसर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के जो कि सिंगापुर में था। मेजर देव सिंह धानू जो थे कमांडर थे बॉडीगार्ड बटालियन की नेताजी की, नेताजी की जो अंगरक्षक बटालियन थी उसके कमांडर थे मेजर देव सिंह दानू। तो ये था हमारा <coughs> uttrakhand से जो हमारा राष्ट्रीय आंदोलन है उसमें योगदान। अब कुछ जन आंदोलन देख लेते हैं। अन्य जन आंदोलन में हम सबसे पहले देखते हैं कुली बेगार मूवमेंट। और गाइज ये जो अन्य जन आंदोलन है ना, ये UKPSC एस्पेक्ट के लिए वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। <coughs> कुली बेगार मूवमेंट से अगर आपने ये वीडियो देखा ना तो आप uttrakhand से विश्वास कीजिएगा five to six questions achieve कर पाएंगे। जितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं टोटल सारे, ये मेरे पे विश्वास कर सकते हैं आप, और एग्जाम के बाद आप ये मुझसे बता भी सकते हैं। कुली बेगार मूवमेंट, कुली बेगार मूवमेंट खुआड़ी गांव से शुरू होता है अल्मोड़ा के, ठीक है। तेरह चौदह जनवरी 1921 को बागेश्वर में सरयू नदी के तट पर उत्तरायणी मेले के दौरान बद्रीदत्त पांडे, हरगोविंद पंत और चिरंजी लाल चालीस हजार लोगों के साथ क्या करते हैं, बेगार ना देने की कसम खाते हैं और बेगार रजिस्टर जो है वो सरयू नदी में फेंक देते हैं। बेगार एक ना एक तरीके की प्रथा थी जो ब्रिटिशर्स द्वारा चलाई जा रही थी। इसमें क्या होता था कि कहीं आने जाने के लिए उनके सामान को गांव के लोग ढोते थे और उस समय फिर क्या होता था कि एक गांव से दूसरे गांव में पहुंचाना पड़ता था। इस चीज को वहां के लोग बहुत, अ, क्या कहते हैं, अपने सम्मान के विरुद्ध मानते थे। तो इसीलिए इसी प्रथा को खत्म करने के लिए बद्रीदत्त पांडे, हरगोविंद पंत और चिरंजी लाल ने कुली बेगार आंदोलन चलाया और जिससे ये इस प्रथा को खत्म करा गया। फिर आता है टिहरी स्टेट आंदोलन, टिहरी राज्य का आंदोलन। इस उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ उनचालीस, नाइनटीन थर्टी नाइन में श्रीदेव सुमन, दौलत राम, नागेंद्र सकलानी द्वारा वीर और वीरचंद्र सिंह गढ़वाली द्वारा प्रजामंडल की स्थापना हुई। नागेंद्र सकलानी प्रजामंडल की स्थापना होती है और इस प्रजामंडल का क्या उद्देश्य था, टिहरी राज्य से, टिहरी राज्य से मुक्त, गढ़वाल की जनता को मुक्ति दिलाना, ठीक है। और ये भी UKPSC का क्वेश्चन है। श्रीदेव सुमन अरेस्ट कर लिए जाते हैं और वो हंगर स्ट्राइक पर बैठ जाते हैं असीमित काल के लिए। उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ चौवालीस मई में चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद उनकी मृत्यु हो जाती है 25 जुलाई 1944 को। ये मृत्यु की डेट आपको याद रखनी है, पूछ ली जाती है। श्रीदेव सुमन कब वीरगति को प्राप्त होते हैं? 25 जुलाई 1944 को, ठीक है। इंडिया की इंडिपेंडेंस के बाद इस मूवमेंट को और ज्यादा जोर शोर से शुरू करा जाता है टिहरी के सकलाना, सॉरी सकलाना वाले पार्ट में। फिर जनवरी 1948 को टिहरी राज्य को मेजरली अफेक्ट तब पहुंचता है जब कीर्ति नगर में आंदोलन शुरू करा जाता है और नागेंद्र सकलानी और मोलूराम भंडारी जो हैं वो क्या हो जाते हैं, इसमें शहीद हो जाते हैं। इस सबसे परेशान होकर 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को जो राजा मानवेंद्र शाह थे, जो आखिरी राजा थे, उन्होंने टिहरी राज्य को इंडिया के रिपब्लिक, इंडिया के गणतंत्र में शामिल करने का फैसला ले लिया और टिहरी को उत्तर प्रदेश का एक जिला बना दिया गया। फिर डोलापाल के मूवमेंट, डोलापाल की मूवमेंट किसके किसके लिए था? शिल्पकारों के लिए था, जो कि दलित वर्ग के थे। ये जयानंद भारती की लीडरशिप में 1930 के अराउंड चला ये मूवमेंट था। इसमें क्या होता था कि जो जो दलित वर्ग के दूल्हे थे, उन्हें डोला पालकी में बैठने की अनुमति नहीं थी और अतः उनको पैदल ही जाना पड़ता था। तो इसी इसी कुप्रथा को खत्म करने के लिए जयानंद भारती ने डोला पालकी मूवमेंट चलाया, ठीक है? और हर, एक बात और याद रखनी है आपको 1911 में हरिप्रसाद ने शिल्पकार शब्द का यूज़ करा दलितों के लिए। फिर आता है सड़क आंदोलन। सड़क आंदोलन गढ़वाल के लोगों द्वारा चलाया गया 1940 में। गरुड़ से लेकर कर्णप्रयाग तक और लैंसडॉन से लेकर पौड़ी गढ़वाल तक सड़क सड़क निर्माण के लिए। इसके बाद earless bull versus corruption movement यानी कनकटा बैल आंदोलन, ये बडियार रेत गाँव में चलाया गया अल्मोड़ा के। इसमें उत्तराखंड संघर्ष वाहिनी द्वारा आवाज़ उठाई गई करप्शन के खिलाफ। ये आपसे एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कनकटा बैल आंदोलन किसके द्वारा, किसके लिए चलाया गया, किसके संदर्भ में चलाया गया करप्शन के। ठीक है, याद रखेंगे, गुड। आगे बढ़ते हैं कोटा खर्रा मूवमेंट। कोटा खर्रा मूवमेंट आज़ादी के बाद फार्मर्स यूनियन द्वारा चलाया गया। ठीक है, आ, किसान संगठन द्वारा ये चलाया गया मूवमेंट है। इसके द्वारा इन लोगों की ये मांग थी कि एक सीलिंग लॉ लगाया जाए। गाइस, सीलिंग लॉ क्या होता है कि किसी भी लैंड को, किसी भी लैंड पर एक सीलिंग लॉ लगा दिया जाए और ये बता दिया जाए कि एक व्यक्ति इतना ही लैंड अपने कब्जे में रख सकता है, यानी कि इतने ही लैंड पर अपना कब्जा कर सकता है। तो इससे क्या होगा, ओवर ओवर क्या हो जाएगा, ओवर एग्रीगेशन ऑफ़ लैंड, यानी कि लैंड का एक ही व्यक्ति पर ज़्यादा इकट्ठा होना बंद हो जाएगा और जो लैंडलेस लोग हैं, जिनके पास लैंड नहीं है, जो भूमिहीन है, उनको भी ज़मीन प्रोवाइड करी जाए और फार्मर्स को भी ज़मीन प्रोवाइड करी जाए, जिसकी वजह से वो अपनी रोजी रोटी चला पाए। तो उसी लिए ये कोटा खर्रा मूवमेंट चलाया गया किसान संगठन द्वारा तराई रीजन में। इसमें क्या था कि एक सीलिंग लॉ लगी, लगाई जाए और भूमिहीनों को और किसानों को ज़मीन दी जाए। फिर था मूवमेंट अगेंस्ट अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन, शराबी, शराब के शराब के विरुद्ध में आंदोलन चलाया गया। कौन चलाएगा? औरतें ही चलाएँगी। उन्नीस सौ चौरासी में उत्तराखंड संघर्ष वाहिनी द्वारा ये आंदोलन चलाया गया और इसमें नारा दिया गया, गिव एम्प्लॉयमेंट नॉट इंटॉक्सिकेशन, नशा नहीं रोज़गार दो। फिर यूनिवर्सिटी आंदोलन चलाया गया। एनडी एनडी तिवारी ने एक बिल रखा यूनिवर्सिटी के लिए उत्तर प्रदेश विधानसभा में उन्नीस सौ पचपन छप्पन में। फिर क्या हुआ, 1973 में कुमाऊं यूनिवर्सिटी की स्थापना होती है नैनीताल में और गढ़वाल यूनिवर्सिटी की स्थापना होती है श्रीनगर में। याद रखेंगे, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज आ गई movement to form separate state, पृथक राज्य हेतु जो आंदोलन चलाए गए, यानी कि हमारा उत्तराखंड को अलग किया जाए उत्तर प्रदेश से, इस संदर्भ में जितने भी आंदोलन चलाए गए, जितने भी मुख्य लोग हैं, उनके बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। अभी तक हम उत्तराखंड का एक मेजर हिस्ट्री पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, ये लास्ट पार्ट है। पहली बार उत्तराखंड पृथक राज्य की जो डिमांड थी वो पाँच छह मई 1938 को रखी गई। UKPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, श्रीनगर में, ठीक है, कहाँ पर? श्रीनगर में।
किसके दौरान? एक विशेष अधिवेशन हो रहा था इंडियन नेशनल कांग्रेस का और इस मांग को जवाहरलाल नेहरू द्वारा सपोर्ट दिया गया, समर्थन दिया गया और जवाहरलाल नेहरू इस वक्त इस अधिवेशन के चेयरमैन थे। 1938 में श्रीदेव सुमन ने गणदेश सेवा संघ की स्थापना करी दिल्ली में, ठीक है। इसके बाद इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम हिमालयन सेवा संघ कर दिया गया। 1946 में एक सेशन होता है अल्मोड़ा कांग्रेस का हल्द्वानी में। इसमें बद्रीदत्त पांडे ने ये डिमांड रखी कि जो उत्तर प्रदेश के हिली एरियाज हैं उनको स्पेशल कैटेगरी दी जाए, उनको विशेष सूची में रखा जाए। इसी के दौरान अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा ने ये डिमांड रखी कि एक सेपरेट राज्य ही बना दिया जाए कुमाऊं और गढ़वाल के एरिया को उठा के। 1946 में बात हो रही है, ठीक है। 1950 में पर्वतीय जन विकास समिति द्वारा, पर्वतीय विकास जन समिति द्वारा ग्रेट हिमालय, एक वृद्ध हिमालय राज्य बनाया जाए हिमाचल और उत्तरांचल को जोड़कर। ये किसने मांग रखी? पर्वतीय विकास जन समिति ने। 1955 में फजल अली आयोग द्वारा, फजल अली कमीशन द्वारा उत्तर उत्तर प्रदेश के रीऑर्गेनाइजेशन की बात इसीलिए की गई थी कि वो इसमें यह था कि uttrakhand को एक सेपरेट स्टेट बना दिया जाए जो उत्तर प्रदेश के हिली एरियाज हैं उनसे निकाल कर, यानी कि उत्तर प्रदेश के जो हिली एरियाज हैं उनको निकाल कर एक uttrakhand एरिया बना दिया जाए। ये फजल अली कमीशन द्वारा कहा गया था उत्तर प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन के टॉपिक में। उन्नीस सौ सत्तानवे में, उन्नीस सौ सत्तावन में, 1957 में मानवेंद्र शाह ने भी अपने तरफ से एक सेपरेट स्टेट मूवमेंट चलाया, एक पृथक राज्य आंदोलन चलाया। 24 और 25 जून उन्नीस सौ सत्तावन को, 1957 को पर्वतीय राज्य परिषद का गठन होता है रामनगर में, ठीक है। और यहाँ पर इस परिषद की जो अध्यक्षता है वो कौन करते हैं? दया कृष्ण पांडे करते हैं। वाइस चेयरमैन होते हैं गोविंद सिंह मेहरा और सेक्रेटरी होते हैं नारायण दत्त सुंदरियाल। 1969 में पर, पर्वतीय विकास परिषद बन, बना, बनाई जाती है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। इसका भी यही था कि देखिए कि हम पृथक राज्य बना सकते हैं या नहीं, ठीक है। 3 अक्टूबर 1970 को पीसी जोशी द्वारा, जो कि इंडियन कम्युनिस्ट पार्टी के एक नेता थे, उन्होंने कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा की स्थापना करी और इसकी और दोबारा एक सेपरेट स्टेट बनाने की डिमांड रखी। 1972 में उत्तरांचल परिषद की स्थापना होती है नैनीताल में। इसके जो मुख्य लीडर होते हैं उन्होंने दिल्ली के वोट क्लब पर एक क्या करा, रैली निकाली 1972 में और 1973 में इस परिषद ने दिल्ली चलो का नारा दिया। चमोली के विधायक प्रताप सिंह नेगी ने बद्रीदत्त से लेकर वोट क्लब तक की पदयात्रा करी। 1976 में uttrakhand युवा परिषद की स्थापना होती है, ठीक है, और इन्होंने इस आंदोलन को आगे बढ़ाया और पार्लियामेंट तक लेके गए। 1918 में इन्होंने पार्लियामेंट का घेराव किया। उन्नीस सौ 1979 में जनता पार्टी की सरकार द्वारा, जनता पार्टी के एक एमपी थे त्रिवेन, त्रिपेन सिंह नेगी, इन्होंने उत्तरांचल राज्य, राज्य परिषद की स्थापना करी। 24-25 जुलाई 1979 में ही uttrakhand क्रांति दल की स्थापना होती है। ये चीज आपको याद रखनी है।
ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। यूकेडी की अब स्थापना हो चुकी है, मेजर पार्टी ऑफ उत्तराखंड। इसकी स्थापना होती है मसूरी में पर्वतीय जन विकास की मीटिंग के दौरान। इसके पहले चेयरमैन देवीदत्त पांडे होते हैं, जो कि कुमाऊं यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे। उन्नीस सौ चौरासी में ऑल इंडिया स्टेट फेडरेशन की स्थापना होती है और इन्होंने एक साइकिल यात्रा करी थी 900 किलोमीटर की गढ़वाल में। उन्नीस सौ सतासी में उत्तराखंड क्रांति दल ने उत्तराखंड क्रांति दल को विभाजन विभाजित कर दिया गया और इसको काशी सिंह ऐरी द्वारा लीड किया गया। 9 मार्च को इस दल ने क्या करा, एक रैली निकाली पौड़ी से। 9 सितंबर को दल ने उत्तराखंड बंद करने का आयोजन किया, ठीक है। 23 नवंबर को एक बहुत मेजर प्रोटेस्ट हुआ बोट क्लब पे दिल्ली के, और प्रपोजल को हैंड ओवर कर दी और, और उत्तराखंड के संदर्भ में एक प्रपोजल हैंड ओवर कर दिया गया प्रेसिडेंट को, ठीक है। और ये भी कहा गया इसमें कि हरिद्वार को उत्तराखंड में सम्मिलित किया जाए, और ये पहली डिमांड थी। पहली डिमांड थी ये कि हरिद्वार को उत्तराखंड में सम्मिलित किया जाए। कब? 23 नवंबर उन्नीस सौ सतासी को। उन्नीस सौ सतासी को ही 23 अप्रैल को त्रिवेंद्र, त्रिवेंद्र नहीं सॉरी त्रिवेंद्र सिंह पवार, त्रिवेंद्र सिंह पवार जो कि उत्तराखंड क्रांति दल के वाइस चेयरमैन थे, उन्होंने एक पत्र बम फेंका पार्लियामेंट में। किसके द्वारा पत्र बम फेंका गया? त्रिवेंद्र सिंह पवार के द्वारा 23 अप्रैल उन्नीस सौ सतासी को। उन्नीस सौ सतासी को ही बीजेपी ने लाल कृष्ण आडवाणी की अध्यक्षता में उत्तराखंड को उत्तराखंड एक सेपरेट स्टेट बनाने की डिमांड को एक्सेप्ट करा और उत्तर, उत्तर प्रदेश के जो हिली एरियाज हैं, यानी कि जो पहाड़ी क्षेत्र है, उसको अलग करके सेपरेट स्टेट बनाने की मांग करी गई, मांग को एक्सेप्ट करा, पर इन्होंने नए राज्य का नाम जो होगा वो उत्तरांचल होगा, ना कि उत्तराखंड, ये चीज एक्सेप्ट करी। 1988 में सोबन सिंह जीना ने, जो कि बीजेपी के थे, उत्तरांचल उत्थान परिषद की स्थापना करी। 1989 में उत्तराखंड संयुक्त संघर्ष समिति की स्थापना की गई, ठीक है। इसमें क्या हुआ, इसमें सारे ऑर्गेनाइजेशन को मर्ज किया गया। ये कहा गया कि सारे ऑर्गेनाइजेशन एक साथ आ जाएँगे और एक साथ अगर जन आंदोलन चलाएँगे, अगर एक साल एक साथ आंदोलन चलाएँगे तो उत्तर प्रदेश सरकार पर बहुत दबाव पड़ेगा, जिसकी वजह से वो हमारी मांग को सुनेंगे। किसके द्वारा ये करा गया? उत्तराखंड संयुक्त संघर्ष समिति, उत्तराखंड संयुक्त संघर्ष समिति, ठीक है। संयुक्त यानी कि सारी ऑर्गेनाइजेशन अब एक साथ आ गई। 1990 में जसवंत सिंह बिष्ट के द्वारा, जो कि यूकेडी के एमएलए थे, ठीक है, विधायक थे, उन्होंने पहला प्रपोजल रखा उत्तराखंड का स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली में, यानी कि राज्य विधानसभा में। जसवंत सिंह बिष्ट द्वारा यूकेडी के विधायक थे, इन्होंने पहला प्रस्ताव रखा विधानसभा में। उन्नीस सौ इक्यानवे में बीजेपी ने उत्तराखंड को सेपरेट स्टेट बनाने की बात को अपने इलेक्शन के मैनिफेस्टो में रखा।
ठीक है, अपने जो घोषणा पत्र होता है ना इलेक्शन का, उसमें रखा कि अगर हम सत्ता में आ गए तो हम उत्तराखंड सेपरेट स्टेट बना देंगे। 20 जुलाई 20 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे को उत्तर प्रदेश की विधानसभा में उत्तराखंड, उत्तरांचल स्टेट का प्रपोजल यानी कि प्रस्ताव रखा गया और वो पास भी हो गया। फिर उसको सेंटर की तरफ़ भेजा गया, पर सेंटर पे, सेंटर के द्वारा इस पे कोई एक्शन नहीं लिया गया। उस वक्त सेंटर में कांग्रेस की सरकार थी। जुलाई उन्नीस को उत्तराखंड क्रांति दल द्वारा एक इंपॉर्टेंट दस्तावेज़ जारी किया गया, जिसमें ये लिखा था कि उत्तराखंड स्टेट का फॉर्मेशन के बाद गैरसैंण इसकी कैपिटल होगी। ठीक है? ये कब हुआ? उत्तरा, जुलाई उन्नीस को उत्तरा उत्तराखंड क्रांति दल के द्वारा। इस डॉक्यूमेंट को पहला ब्लूप्रिंट माना गया, उत्तराखंड क्रांति दल का पहला ब्लूप्रिंट माना गया। काशी सिंह ऐरी, इन्होंने गैरसैंण की क्या रखा? नींव रखी और इसको चंद्रनगर का नाम दिया। कब? 21 जुलाई उन्नीस को। 21 जुलाई उन्नीस को काशी सिंह ऐरी ने आ, क्या रखा? एक फाउंडेशन स्टोन रखा गैरसैंण का, एक नींव रखी गैरसैंण की और इसको चंद्रनगर का नाम दिया। जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के द्वारा एक कौशिक कमेटी बनाई गई। ये भी पूछा जाता है कौशिक कमेटी किसके संदर्भ में बनाई गई। एक कौशिक कमेटी बनाई गई लीडर नगर नगर विकास मंत्री रामशंकर कौशिक की अध्यक्षता में। इसका काम क्या था? ये रिकमेंड करना कि उत्तराखंड स्टेट बनाया जाए और उसकी अगर वो बनाया जाए तो उसकी कैपिटल क्या होगी, उसकी राजधानी क्या होगी। क्या बनाई गई? कौशिक कमेटी बनाई गई। इसने अपनी रिपोर्ट मई उन्नीस सौ चौरानवे को सबमिट करी। उन्नीस सौ चौरानवे मई में अपनी रिपोर्ट सबमिट करी और ये रिकमेंड करा कि एक सेपरेट स्टेट बनाया जाए, सारी की सारी पर्वतीय जिलों को मिलाकर और कैपिटल गैरसैंण बनाई जाए। इसको एक्सेप्ट कर लिया गया 21 जून उन्नीस सौ चौरानवे को। एक बिल रखा गया, एक प्रपोजल रखा गया विधानसभा में अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को कि सेपरेट स्टेट बनाया जाए आठ हिली जनपदों को मिलाकर, ठीक है, आठ हिली डिस्ट्रिक्ट को मिलाकर उत्तर प्रदेश की एक सेपरेट स्टेट बनाया जाए। इसको स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में पास कर दिया गया और सेंटर की तरफ़ भेज दिया गया। उन्नीस सौ चौरानवे में एक कमेटी का फॉर्मेशन होता है विनोद बर्तवाल की अध्यक्षता में। एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को खटीमा कांड होता है, जिसमें पुलिस ओपन फायर कर देती है छात्रों पर, जो जिसमें 25 लोगों की मृत्यु हो जाती है। 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को जब खटीमा कांड के विरोध में लोग प्रदर्शन कर रहे थे मसूरी में, तो वहाँ पर मसूरी कांड हो जाता है। इसमें क्या होता है कि लोग झूलागढ़ पर मसूरी में प्रदर्शन कर रहे थे, ठीक है। इसमें जो वहाँ के जो लोग होते हैं, पीपल होते हैं, वो जनता क्या होती है, पुलिस पर पुलिस पर क्या कर देती है, अटैक कर देती है, ठीक है। इसके दौरान पुलिस क्या होती है, इसके दौरान पुलिस कमिश्नर उमाकांत त्रिपाठी की मृत्यु हो जाती है। पुलिस वापस क्या करती है, फायर करती है लोगों के ऊपर। इसमें सात लोगों की मृत्यु हो जाती है और दो जिसमें से महिलाएँ थी, हंसा धनई और बेलमती चौहान। ये दोनों महिलाओं का नाम याद रखना है, UKPSC में पूछा गया है।
ठीक है, मसूरी कांड में दो शहीद होने वाली महिलाओं का नाम क्या है? हंसा धनई और बेलमती चौहान। और किस पुलिस कमिश्नर की मृत्यु हो गई थी? उमाकांत त्रिपाठी। मसूरी कांड दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, खटीमा कांड एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे। फिर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को ही रामपुर तिराहा कांड होता है। इसमें क्या होता है कि आंदोलनकारियों पर उत्तर प्रदेश पुलिस फायर कर देती है। इस दौर, इस कांड को बहुत ज़्यादा निंदा, इस इस कांड की बहुत ज़्यादा निंदा करी जाती है पूरे विश्व में, पूरे देश में, सॉरी। इसको कहा जाता है cruel conspiracy of cruel cruel ruler, यानी कि क्रूर शासक की क्रूर साजिश। सात दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को उत्तरांचल प्रदेश संघर्ष कमेटी, उत्तरांचल प्रदेश संघर्ष कमेटी के नेता की, के अध्यक्ष भुवन सिंह खंडूरी एक रैली ऑर्गेनाइज करते हैं दिल्ली में। और उस समय जो बीजेपी के मेंबर्स होते हैं वो दोनों सदनों से वॉकआउट कर देते हैं मीटिंग, जैसे कि जब सदन चल रहा होता है ना, जब सदन चल रहा होता है तो उस समय बीजेपी के मेंबर्स ने क्या करा, पार्लियामेंट से वॉकआउट कर दिया, एक क्या करा, एक विद्रोह दिखाया, ठीक है। उन्नीस सौ पचानवे पच्चीस जनवरी को एक रैली निकाली गई, नारा दिया गया सेव द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान बचाओ का नारा दिया गया और हाई कोर्ट से राष्ट्रपति भवन तक रैली निकाली गई उत्तरांचल आंदोलन संचालन समिति के द्वारा। 10 नवंबर उन्नीस सौ पचानवे को यशोधर बेंजवाल और राजेश रावत की मृत्यु हो गई। भूख हड़ताल पर ये लोग बैठे थे श्रीयंत्र टापू पर श्रीनगर में। पुलिस लाठी, पुलिस ने यहाँ पर लाठीचार्ज कर दिया और इन दोनों नेताओं की मृत्यु हो गई, यशोधर बेंजवाल और राजेश रावत। 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को, यस, 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को उस वक्त के prime minister H D, H D Deve Gowda ने uttrakhand के फॉर्मेशन की घोषणा करी लाल किले से। ये डेट आपको याद रखनी है, ऑलरेडी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। लाल किले से उस वक्त के प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा ने uttrakhand के, uttrakhand को अलग राज्य बनाया जाएगा इसकी घोषणा करी, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद फिर क्या हुआ, एक मिनट, 27 जुलाई 2000 को Uttar Pradesh state reorganisation bill को प्रेजेंट किया लोकसभा में। उत्तर प्रदेश राज्य पुनर्गठन विधेयक को लोकसभा में प्रस्ताव प्रस्तावित किया। 29 जुलाई को जॉर्ज कमेटी बनाई गई। इस जॉर्ज कमेटी ने पंतनगर का दौरा किया और ये डिसाइड करा कि उधम सिंह नगर को भी uttrakhand का एक डिस्ट्रिक्ट बनाया जाएगा। 1 अगस्त 2000 को ये विधेयक क्या होता है, लोकसभा में पास हो जाता है। 10 अगस्त 2000 को राज्यसभा में पास हो जाता है।
28 अगस्त 2000 को ये उस वक्त के प्रेसिडेंट के आर नारायण द्वारा साइन कर दिया जाता है। 9 नवंबर 2000 को वो ऐतिहासिक दिन आ जाता है जब उत्तराखंड का फॉर्मेशन हो जाता है, पर नाम उसका उत्तरांचल होता है। ये सत्ताईसवां राज्य बना कंट्री का और ग्यारहवां हिली राज्य बना, ठीक है। तेरह डिस्ट्रिक्ट इसमें मर्ज करी गई उत्तर प्रदेश की और देहरादून इसकी टेम्पररी कैपिटल बनाई गई। इसके first interim chief minister Nityanand Swami थे। दिसंबर 2006 तक उत्तराखंड का नाम उत्तरांचल उत्तरांचल रहा। फिर दिसंबर 2006 में उत्तरांचल नेम चेंज बिल 2006 को प्रस्तावित किया गया, पार्लियामेंट द्वारा पास किया गया और उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड कर दिया गया 1 जनवरी 2007 से। ये भी UKPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि उत्तराखंड, उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड कब किया गया? 1 जनवरी 2007 से इसका नाम उत्तरांचल करा गया और विधेयक इसका पास हुआ दिसंबर 2006 में। तो यहाँ पर हमारी कंप्लीट हिस्ट्री उत्तराखंड की कंप्लीट हो जाती है, कंप्लीट, ठीक है। आप इसको 1.30 आवर्स में, आपने इसे एक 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 घंटा तीस मिनट में कंप्लीट कर लिया। ये बहुत बड़ी बात होती है कि एक दिन में आपने एक टॉपिक कंप्लीट कर लिया, ठीक है। अब बस आपको क्या करना है, इसके पॉइंट आउट, इसके आपको पॉइंटर्स याद रखने हैं सारे, जितने भी यहाँ पे मैंने आपको वन लाइनर्स बताए हैं, सारे एग्जाम्स में आने लायक हैं। कुछ भी मैंने आपको एक्स्ट्रा फालतू इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, कुछ भी कम इन्फॉर्मेशन नहीं दी है। जितनी एग्जाम में आती है वो मैंने आपको सारी दे दी है। इसके अलावा आपको इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है, आपको बस इस पीडीएफ का प्रिंट आउट निकालना है और उसको बैठ के रटना है। डन। चलिए शुरू करते हैं अब हमारा एमसीक्यू सेशन। इसी के साथ मैंने आपके लिए उत्तराखंड की परीक्षा वाणी से ही जहाँ पे जो वहाँ पे प्रश्नोत्तर एक दिया जाता है ना लास्ट में, वो मैंने आपको यहाँ पे लेके आई हूँ। उससे हम यहाँ पर देखेंगे कि हमने कितना याद किया, कितना समझा और कितनी हमको याद करने की जरूरत है, ठीक है। क्वेश्चंस जो होंगे वो हमारे हिंदी में रहेंगे, मैं इंग्लिश में आपको उसको एक्सप्लेन कर दूंगी। शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, स्कंद पुराण में गढ़वाल के लिए प्रयुक्त नाम किया है कि गढ़वाल के लिए स्कंद पुराण में क्या नाम लिखा गया है। आप जानते हैं गढ़वाल में दो तरीके के खंड थे, मानस खंड और केदार खंड। मानस खंड कहा गया है कुमाऊं को और केदार खंड कहा गया है गढ़वाल को। तो option number A is the correct option. निम्न में से किस क्षेत्र को कुमाऊं का बारदौली कहा जाता है? मैंने कहा था ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, देखिए पीसीएस प्रीवियस ईयर 2005 में ही पूछा गया है, ठीक है। किस क्षेत्र को कुमाऊं का बारदौली कहा जाता है? भाबर क्षेत्र, सल्ट क्षेत्र, किच्छा क्षेत्र, गढ़वाल क्षेत्र। में एक, एक दो सेकंड का आपके लिए वेट करूंगी, आंसर क्वेश्चन पढ़ने के बाद दो सेकंड। सल्ट क्षेत्र, ठीक है, सल्ट क्षेत्र को कुमाऊं का बारदौली कहा जाता है। अशोककालीन शिलालेख राज्य किस स्थान से मिला है? अशोक कालीन शिलालेख राज्य किस स्थान से मिला है?
अशोककालीन शिलालेख कालसी देहरादून से प्राप्त हुआ है। कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम की रचना करी थी पौड़ी गढ़वाल स्थित कण्वाश्रम में। ये किस नदी के तट पर है? जब मैं आपको बता रही थी, मैंने भी मैंने तब भी बताया था कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ये मालिनी नदी के तट पर है। निम्न में से कौन एक uttrakhand का इतिहासकार नहीं है? इनमें से कौन uttrakhand का इतिहासकार नहीं है? देखिए, हरिकृष्ण खंडूरी भी, हरि हरिकृष्ण खूनी भी हैं, बद्रीदत्त पांडे भी हैं, शिव प्रसाद डबराल भी हैं। पर हम ये जानते हैं कि वीर चंद्र सिंह गढ़वाली जो हैं वो एक स्वतंत्रता सेनानी थे, इतिहासकार नहीं थे। कुमाऊं में गोरखा शासन कब स्थापित होता है? एक बैटल होती है, बैटल ऑफ हवालागढ़, ठीक है, 1790 में महेंद्र चंद के साथ। इसके बाद क्या होता है, गोरखाओं का जो होता है uttrakhand में कुमाऊं पर शासन स्टार्ट हो जाता है। ये अब देखिए प्रीवियस क्वेश्चन मैंने उस वक्त जब बता रही थी मैंने बताया था आपको। विशेष रूप से किस देवता से कटारमल मंदिर का संबंध है? शिव, सूर्य, गणेश, कार्तिकेय। ये भी देखिए प्रीवियस क्वेश्चन है, जब मैं आपको पढ़ा रही थी मैंने बताया था। कटारमल देवताओं का, कटारमल मंदिर का जो संबंध है वो सूर्य देवता से है। मुगल शहजादा जिसने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था, ये भी देखिए कौन था? मुराद, दारा शिकोह, औरंगजेब, सुलेमान शिकोह। जिसने गढ़वाल में आश्रय लिया था वो था दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह। टिहरी गढ़वाल में डांडक आंदोलन किससे संबंधित है? टिहरी गढ़वाल में डांडक आंदोलन किससे संबंधित है? मजदूरों से। ठीक है, जो अगर हमें हमारे पॉइंट्स में कवर नहीं हुआ है ना, वो आपका यहाँ पे MCQs में कवर हो जाएगा, डोंट कवर हो जाएगा, चिंता मत कीजिएगा। टिहरी गढ़वाल में डांडक आंदोलन जो है मजदूरों से संबंधित है। टिहरी गढ़वाल में डोला पालकी आंदोलन किससे संबंधित है? ब्राह्मणों से, राजपूतों से, शिल्पकारों से, इस्लाम से। डोला पालकी आंदोलन ये है शिल्पकारों से, जयानंद भारती द्वारा इसे चलाया गया था। कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर कौन था? ये देखिए, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, मैंने जब बताया था आपको पढ़ाया था। कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर था ई गार्डनर। चांदपुरगढ़ राज्य स्थित था पौड़ी में, पिथौरागढ़ में, चमोली में, अल्मोड़ा में। चांदपुरगढ़ राज्य जहां पर कनकपाल द्वारा परमार वंश की स्थापना करी गई वो था हमारा चमोली में। uttrakhand के प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल गोविषाण की पहचान की गई है। गोविषाण जो है वो आज प्रेजेंट में क्या है? हरिद्वार, काशीपुर, रुद्रप्रयाग, श्रीनगर। गोविषाण है काशीपुर में। प्रसिद्ध गुफा शैलचित्र लाखू उड्यार कहाँ स्थित है? First question, first topic of the day, पहला पॉइंट था ये आज के दिन का। लाखू उड्यार है हमारा अल्मोड़ा में। अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष की गई थी?
अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना 1912 में की गई थी। चंद वंश का अंतिम राजा कौन था? चंद वंश का अंतिम राजा कौन था? चंद वंश का अंतिम राजा वही था जिसने सत्रह सत्रह सौ नब्बे में बैटल ऑफ़ हवालागढ़ करी थी गोरखाओं के साथ, और वो था महेंद्र चंद। ठीक है, वो था महेंद्र चंद। टिहरी से संबंधित निम्न निम्न कथनों में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? Which of the following statement is not true regarding Tehri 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 राज्य गणतंत्र, भारतीय गणतंत्र में उन्नीस सौ उनचास में शामिल हुआ, यानी कि टिहरी राज्य जो था वो भारत में 1949 में मिला। टिहरी बाँध 1972 में प्रस्तावित किया गया। टिहरी बाँध ने टिहरी नगर को निगल लिया या विलय के बाद टिहरी क्षेत्र को काटकर एक मंडल के रूप में गठित कर दिया गया। नहीं, ये नहीं है। विलय के बाद टिहरी को उत्तर प्रदेश का एक जिला बना दिया गया था। उत्तरांचल राज्य की स्थापना कब हुई? ये तो आपको हाथ पे होना चाहिए। उत्तरांचल राज्य की स्थापना 9 नवंबर 2000 को हुई। सरला बहन का मूल नाम क्या था? जो गांधी जी की फॉरेन शिष्या थी, जो गांधी जी की विदेशी शिष्या थी, उनका मूल नाम क्या था? सरला बहन का मूल नाम क्या था? कैथरीन हेलीमैन। बेगार आंदोलन कब और कहाँ से आरंभ हुआ? बेगार आंदोलन यानी कि कुली बेगार, जिसको आ, बहुत सारे लोगों ने स्टार्ट किया था, ठीक है। कौन कौन शामिल थे उनमें? हरगोविंद पंत, बद्रीदत्त पांडे, चिरंजी लाल। ये स्टार्ट हुआ था तेरह चौदह जनवरी 1921 बागेश्वर में। अगर आपको डेट भी ना पता हो ना, अगर आपको जगह पता हो तो तब भी आप कर सकते थे क्वेश्चन। उत्तरांचल का बारदोली फिर से वही आ गया, सल्ट क्षेत्र को कहा जाता है। उत्तरा अल्मोड़ा में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई थी? अभी मैंने आपको बताया था, अल्मोड़ा में home rule home rule league की स्थापना कब हुई थी? 1914 में, ठीक है। फिर है कुमाऊं परिषद की स्थापना कब हुई थी? कुमाऊं परिषद की स्थापना कब हुई थी? कुमाऊं परिषद की स्थापना 1916 में हुई थी। रवाई कांड कहाँ हुआ था? रवाई कांड तिलाड़ी में हुआ था। कुमाऊं का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी होने का गौरव किसको प्राप्त है? ये भी मैंने आपको बताया था। ये गौरव प्राप्त है हम हमा कालू मेहरा को। कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में राज्य में से कौन उपस्थित था? ये भी मैंने बताया था ना कि याद रखिएगा, कांग्रेस का जो कलकत्ता अधिवेशन था अठारह सौ छियासी का, उसमें राज्य में से उपस्थित होने वाले थे ज्वालादत्त जोशी, ऑप्शन सी। शक्ति समाचार का प्रकाशन कब हुआ? शक्ति समाचार का प्रकाशन जब होली अंक में, होली अंक निकाला गया था अल्मोड़ा अखबार में, उसके बाद अल्मोड़ा अखबार को बंद कर दिया गया था। किसके द्वारा? अंग्रेजी अंग्रेजी सरकार के द्वारा। तो उसी उसी के बाद फिर क्या करा था बद्रीदत्त पांडे ने 1918 में एक क्या करा था, शक्ति समाचार पत्र निकाला था 1918 में। अब देखिए 1918 ऑप्शन ए में भी, ऑप्शन सी में भी है, आपको सही डेट पता होनी चाहिए। तो इसकी सही डेट है 27 अक्टूबर, 27 सितंबर 1918। 27 सितंबर 1918 को शक्ति समाचार पत्र का प्रकाशन आरंभ हुआ। गांधी जी ने कुमाऊं की सर्वप्रथम यात्रा कब करी थी? गांधी जी ने सबसे पहले कुमाऊं में कब विजिट किया था? जून, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर।
जून 1929। उत्तरांचल में डोला पालकी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? यानी कि डोला पालकी आंदोलन किसके द्वारा शुरू करा गया था? इनिशिएटर कौन थे उसके? जयानंद भारती। विष्णु देवी कौन है? विष्णु देवी कौन है? ये एक स्वतंत्रता सेनानी है। किसने महात्मा गांधी की दांडी यात्रा में भाग लिया था? मैंने आपको तीन नाम बताए थे। किसने महात्मा गांधी की दांडी यात्रा में भाग लिया था? भैरव दत्त जोशी ने। गढ़ केसरी नाम से किस कौन स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे? गढ़ केसरी नाम से फ़ेमस थे अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा। भारत के स्वतंत्र होने के समय गढ़वाल का राजा कौन था? भारत के स्वतंत्र होने के समय गढ़वाल का राजा था मानवेंद्र शाह। गाइस जो मैंने आपको हिस्ट्री पढ़ाई है ना, उससे आप मेरे को इसके बाद क्वेश्चंस लगाइएगा और मुझे बताइएगा कि मेरे पढ़ाए हुए वाले टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आए हैं या फिर कितने क्वेश्चंस आप कर पाए हो। अगर आपने मुझे बताया और अगर आपने मोर देन 75 परसेंट क्वेश्चन टिक करे हैं या फिर मोर देन आप मोर देन 80 परसेंट आप कर लेंगे, I am sure अगर आपने अच्छे से ये पढ़ा होगा और इसके बाद रिवीजन दिया होगा, ठीक है। मोर देन 80 परसेंट क्वेश्चन आपको इस वीडियो से मिल जाएँगे uttrakhand हिस्ट्री में जो आप पूछे गए हैं। भारत राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी जी किस स्थान पर बहुत दिनों तक रुके थे? इंडियन नेशनल मूवमेंट के दौरान गांधी जी रुके थे कौसानी में और इसी वक्त इन्होंने कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड भी कहा था। टिहरी राज्य किस स्थिति को उत्तर प्रदेश में सम्मिलित हुआ? टिहरी राज्य किस स्थिति को उत्तर प्रदेश में सम्मिलित हुआ? एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास, नाइनटीन फोर्टी नाइन, वन अगस्त। जनवरी 1921 में निम्न में से किस स्थान पर सरयू नदी के तट पर कुली बेगार ना देने की शपथ ली गई? कौन सी जगह थी वो? वो थी बागेश्वर। चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद 25 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को, उन्नीस सौ चौवालीस को किसका निधन हुआ? जब मैंने आपको ये वाला पॉइंट बताया था तब मैंने ये भी बताया था, ये भी पूछा गया है। चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद श्रीदेव सुमन का 25 जुलाई 1944 को निधन हो गया। सल्ट की घटना किस वर्ष हुई? सल्ट की घटना किस वर्ष हुई? सल्ट की घटना क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान 5 सितंबर 1942 को हुई। ठीक है, अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन कब शुरू हुआ? डिबेटिंग क्लब की स्थापना होती है अठारह सौ सत्तर में और 1871 में अल्मोड़ा क्लब, अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन शुरू हो जाता है। ठीक है, महात्मा गांधी ने अनासक्ति योग टीका कहाँ लिखी थी? महात्मा गांधी ने अनासक्ति योग टीका लिखी थी भारत के स्विट्जरलैंड यानी कि कौसानी में। पेशावर कांड के नायक किसे कहा जाता है? पेशावर कांड का हीरो किसे कहा जाता है? केसर सिंह रावत, वीरचंद्र सिंह गढ़वाली, हरक सिंह रावत, नारायण सिंह गोसाई। पेशावर कांड का नायक कहा जाता है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली को। श्रीदेव सुमन कब कब शहीद हुए? अभी देखा हमने 25 जुलाई 1944 को। कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन था? सबसे पहला वंश कत्यूरी राजवंश था uttrakhand का कह सकते हैं, बेसिकली कुमाऊं का कह सकते हैं। फर्स्ट एंशिएंट Ancient dynasty of Uttara of Kumaon. इसका प्रथम संस्थापक था वसंत देव। उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन कब और किसने किया? उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन कब और किसने किया? उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन 30-31 मई 1988 को सोबन सिंह जीना ने किया था। राज्य का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी किसे माना जाता है? ये हमने देख लिया, कालू मेहरा को। गोरखा उडियार कहाँ स्थित है? हमने देखा लाखू केव कहाँ है? अल्मोड़ा में। गोरखा उडियार भी अल्मोड़ा में ही है। उत्तरांचल राज्य निर्माण के समय केंद्र में किस पार्टी की सरकार थी? जब उत्तरांचल राज्य बना 2000 में तो उस वक्त राज्य उस वक्त सेंटर पे कौन बैठा था? राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, national democratic alliance. 48 question number. Garhwal Sarvdalit Parishad का गठन 1988 में किया गया था किसके द्वारा? गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन किया गया था जयानंद भारती के द्वारा। देहरादून में प्रजामंडल की स्थापना का उद्देश्य क्या था? ये भी मैंने जब आपको बताया था, पढ़ाया, जब मैंने पढ़ाया था तो बताया था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। प्रजामंडल की स्थापना का उद्देश्य था जनता को टिहरी राज्य से मुक्ति दिलाना। निम राजा और उनकी राजधानी कौन सम्मिलित नहीं, कौन किले में कौन सम्मिलित है, यानी कि इनमें से किसका सही जो है मैचिंग है, आपको वो फाइंड आउट करनी है। इसमें से सही मैच कनकपाल तो चांदपुर गढ़ में थे, इनमें इसमें सही मैचिंग है सोमचंद की राजबोंगा। मानशाह चांदपुर गढ़ के नहीं थे, इस समय राजधानी शिफ्ट हो गई थी श्रीनगर। अजयपाल टिहरी के नहीं थे, अजयपाल भी इस समय राजधानी इन्होंने भी शिफ्ट, इन, इनकी भी राजधानी शिफ्ट हो गई थी। अजयपाल ने सारे राजाओं को हराकर, मतलब जितने भी गढ़ थे उनको हराकर एक, एक बड़ा राज्य बना लिया था और उसकी राजधानी क्या बनाई थी? श्रीनगर बनाई थी। ठीक है। गढ़देश सेवा संघ की गठन किसने किया था? गढ़देश सेवा संघ का गठन किया था श्रीदेव सुमन ने दिल्ली में। uttrakhand क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? uttrakhand क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष थे कुमाऊं यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर और उनका नाम है डॉक्टर डी डी पंत। 1968 में खोजे गए लाखों गुफा जिसमें मानव और पशुओं के चित्र प्राप्त हैं, बाड़ाचीना के पास दल बैंड पर स्थित है, ये है अल्मोड़ा में। uttrakhand के संबंध में प्रथम लिखित उल्लेख कहाँ मिलता है? सबसे फर्स्ट मेंशन ऑफ uttrakhand कहाँ है? ऋग्वेद में। किस ग्रंथ में uttrakhand के लिए देवभूमि शब्द आया है? किस ग्रंथ में uttrakhand के लिए देवभूमि शब्द आया है? ऋग्वेद में ही इसमें कहा गया है uttrakhand को क्या कहा गया है? देवभूमि और मनुष्यों की पूर्ण भूमि। गढ़वाल के लिए केदारखंड, कुमाऊं के लिए मानसखंड का उल्लेख है स्कंद पुराण में। स्कंद पुराण में हरिद्वार से हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को क्या कहा गया है? हरिद्वार से हिमाचल, हरिद्वार से हिमालय यानी गढ़वाल एरिया की ये बात हो रही है। गढ़वाल को क्या कहा गया है? केदारखंड कहा गया है। नंदा देवी से कालागिरी, कुमाऊं की बात हो रही है, कुमाऊं को क्या कहा गया है? मानसखंड कहा गया है।
पुराणों के अनुसार मानव के आदि पूर्व मानव के आदि पूर्व मनु का निवास स्थान और कुबेर के और और धन के देवता कुबेर की राजधानी बद्रिका आश्रम किसके पास स्थित है? बताइए। ये भी वन लाइन क्वेश्चन लाइन था, देखेंगे आप ध्यान से, अलकापुरी में। वशिष्ठ गुफा व वशिष्ठ कुंड कहाँ स्थित हैं? वशिष्ठ गुफा व वशिष्ठ कुंड कहाँ स्थित हैं? ये दोनों ही स्थित हैं हमारे टिहरी में। प्राचीन ग्रंथों में निम्न में से किसके लिए भृंगतुंग शब्द का प्रयोग किया गया है? ये मैंने आपको बताया था, पूछा जाता है ये क्वेश्चन। भृंगतुंग शब्द का प्रयोग कहा करा गया है केदारनाथ में और ये महाभारत के वन पर्व में बोला गया है। रामायण कालीन बाणासुर की राजधानी थी अलकापुरी। चक्रवर्ती सम्राट भरत, जिनके नाम पर अपने देश का नाम भारत पड़ा, वो उनका जन्म कहाँ हुआ था? उनका जन्म वही हुआ था जहाँ पर कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम की रचना करी थी और कण्व आश्रम दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम प्रसंग से भी संबंधित है कण्व आश्रम। महाभारत के वन पर्व के अनुसार पुलिंद राजा सुबाहु की राजधानी थी। ये राजधानी वही है जहाँ पर कुबेर के, कुबेर की राजधानी भी थी, धन के देवता कुबेर की राजधानी भी थी और मनुष्य के मनुष्य के पूर्वज मनु का निवास स्थान था। ये है अलकापुरी। गोरखाकालीन नेथड़ा का किला कहाँ पर है? जब मैंने आपको फोर्ट्स ऑफ़ कुमाऊं बताए थे उसमें बताया था। गोरखाकालीन नेथड़ा का किला कहाँ पर है? ये है अल्मोड़ा में। किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयुक्त किया गया है? किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द बताया, बोला गया है? तैत्तिरीय ब्राह्मण, ऐत्रेय ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण, इनमें से कोई नहीं। अगर आपको आंसर नहीं भी आता होगा ना, तो अगर आप ये भी जानते होंगे कि उत्तराखंड का सिर्फ़ एक ही एक ही ब्राह्मण मिलता है उत्तराखंड के संदर्भ में, वो है ऐत्रेय ब्राह्मण। अल्मोड़ा का जाखन देवी मंदिर किसके निवास की पुष्टि करता है? अल्मोड़ा का जाखन देवी मंदिर किसके निवास की पुष्टि करता है? अल्मोड़ा का जाखन देवी मंदिर यक्षों के निवास की पुष्टि करता है। बी ऑप्शन। कनकपाल निम्न से किस वंश का शासक था? पंवार वंश, चंद्रवंश, कत्यूरी वंश, पाल वंश। कनकपाल पाल वंश का नहीं, पंवार वंश का शासक था। अगर आप पाल देख के पाल लगा देंगे तो गलत हो जाएगा। पाल वंश तो बंगाल में था। किस कुमाऊं का, किसे कुमाऊं का मोहम्मद तुगलक कहा जाता है? ये भी वन लाइनर लाइन थी, मैंने आपको जब पढ़ाया था बताया था, ये पूछा गया क्वेश्चन है, पूछा जा सकता क्वेश्चन है। निम्न में से मोहम्मद तुगलक को, कुमाऊं का मोहम्मद तुगलक देवी चंद को कहा जाता है। चंद राजाओं का क्या राज चिन्ह था? हिरण, बैल, गाय, हाथी। चंद राजाओं का राज चिन्ह था गाय, काऊ। अल्मोड़ा में नंदा देवी की स्थापना कराने वाला कौन था? भीष्मचंद, सोमचंद, ज्ञानचंद, कल्याणचंद। किसके शासनकाल में, आप ये याद रखिएगा, किसके शासनकाल में जो नंदा देवी की मूर्ति है गढ़वाल से अल्मोड़ा लाई गई?
ज्ञानचंद के शासनकाल में तो इन ज्ञानचंद ने ही स्थापना करवाई है। निम्न में से किस राजवंश को उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है? किसको उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है? First historic dynasty of Uttarakhand, वो है कार्तिकेयपुर डायनेस्टी। कार्तिकेयपुर राजवंश की राजभाषा क्या थी? यानी कोर्ट लैंग्वेज क्या थी कार्तिकेयपुर डायनेस्टी की? वो थी संस्कृत। कार्तिकेयपुर शासकों के समय उत्तराखंड में निम्न में से किस प्रसिद्ध संत और संन्यासी का आगमन हुआ? एक ही संन्यासी उत्तराखंड आए हैं, वो है राज शंकराचार्य जी। गाँव में ग्राम प्रधान मुख और मुखिया की नियुक्ति प्रणाली किसके वंश में शुरू हुई थी? किसकी डायनेस्टी में शुरू हुई थी? कत्यूरी, चंदो, पंवार, निम्बर। सारे अच्छे काम कुमाऊं में कत्यूरी राजवंश ने ही किए हैं। उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कुणिंद्र किसके समकालीन थे? ये हमें अशोक के शिलालेख से मिलता है, कुणीन मौर्यों के समकालीन थे। निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? यानी कि ये एंशिएंट नाम लिखे हुए हैं और ये मॉडर्न नाम लिखे हुए हैं। आपको ये बताना है इनमें से कौन राइटली मैच्ड नहीं है। वीरभद्र ऋषिकेश सही है, गोविषण काशीपुर सही है, मोरध्वज कोटद्वार सही है, कालो डांडा ये टिहरी नहीं है। निम्न में से उत्तराखंड के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? चक्रवर्ती सम्राट भरत का जन्म उत्तराखंड में हुआ, सही है, कण्व आश्रम में। आदिगुरु शंकराचार्य का जन्म उत्तराखंड में हुआ, नहीं, ये तो साउथ इंडिया के थे। पांडवों ने उत्तराखंड से स्वर्गारोहण किया था, yes, one and three, one and three, D option, ठीक है, 78 का डी ऑप्शन। तपोवन में किसने तपस्या करी थी? देवप्रयाग में तपस, देवप्रयाग के राम मंदिर में तपस्या करी थी राम जी ने, तपोवन में तपस्या करी थी लक्ष्मण जी ने। पाली भाषा के बौद्ध साहित्यों में उत्तराखंड के लिए किस शब्द का नाम, किस शब्द का प्रयुक्त है? पाली भाषा के बौद्ध साहित्यों में हिमवंत शब्द प्रयुक्त है उत्तराखंड के लिए। आदिगुरु शंकराचार्य ने कब केदारनाथ तीर्थ में देह त्यागा था? केदारनाथ तीर्थ, तीर्थ में आदिगुरु शंकराचार्य जी ने अठारह आठ सौ बीस ईस्वी में अपना देह त्यागा था। कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली राजा था अमोघ भूति, जिसने सिक्के भी जारी किए थे, जो कि जिसने सिक्के जारी करे थे, जो कि जिन, जिनके ऊपर एक देवी की और हिरण की क्या थी, छपाई थी, और जिसपे एक श्लोक भी लिखा गया जिसका नाम था राज्य राज्य अमोघ भूतिस महाराजा ऐसे करके कुछ लिखा भी हुआ था। दुष्यंत और शकुंतला का प्रेम प्रसंग किस आश्रम से जुड़ा है, ये बता चुके हैं कण्व आश्रम से। किस गढ़वाली शासक के दरबार में नवरत्न रहते थे, ये भी मैंने आपको बताया है कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। किस गढ़वाली शासक के शासन में शासन के दरबार में नवरत्न रहते थे, वो था फतेह शाह। अंग्रेजों और गोरखाओं के मध्य संगौली की संधि कब हुई थी? देखिए, लागू तो हुई थी 1816 में, पर साइन तो 1815 में ही हो गई थी ना, पर गोरखाओं ने माना नहीं था, फिर उन पर आक्रमण किया।
ठीक है, फिर उन पे आक्रमण हुआ, आक्रमण किया गया। आक्रमण करने के बाद क्या हुआ? उन्होंने फिर मारना शुरू करा। साइन कब हुई थी? 1815 में हुई थी। गोरखाओं ने गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार कब किया था? गोरखाओं ने गढ़वाल पर 1804 में बैटल ऑफ़ खुरबुरा के बाद। टिहरी रियासत का भारत में विलय कब होता है? बार बार पूछा गया है क्वेश्चन 1949 में। फिर गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी की संज्ञा किसे दी गई है? ये क्वेश्चन नहीं आया है हमारे उसमें, आप याद रखिएगा, तिल्लू रौतेली को झांसी की रानी की संज्ञा दी गई है। नेपाल नरेश अशोक चल्ल ने uttrakhand पर कब आक्रमण किया? नेपाल नरेश अशोक चल्ल ने uttrakhand पर कब आक्रमण किया? इसने आक्रमण किया था uttrakhand पर अट्ठा ग्यारह सौ इक्यानवे में, पर आ, सफल भी हो गया था। तो फिर क्या किया था, किसने किसने मुक्ति दिलाई थी uttrakhand को? भारती चंद्र ने। ठीक है, किसे नाककटी रानी कहा जाता है? नाककटी की रानी के नाम से है प्रद्युमन शाह की माता कर्णावती, सॉरी पृथ्वीपति शाह की माता कर्णावती। कालसी से अशोककालीन शिलालेख की भाषा क्या है? कालसी से प्राप्त अशोककालीन शिलालेख की भाषा प्राकृत है। आदिगुरु शंकराचार्य की समाधि, यहाँ लिखा है समाधि कहाँ स्थित है? बद्रीनाथ, केदारनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री। आदिगुरु शंकराचार्य की समाधि स्थित है केदारनाथ में। गोरखाओं ने कुमाऊं पर कब, ये गाइस ये कब लिखा हुआ है, ठीक है, कब अधिकार कर लिया था गोरखाओं ने कुमाऊं पर? सत्रह सौ इक्यानवे में, ठीक है, 1791 में। फिर तैमूर लंग ने हरिद्वार पर कब आक्रमण किया? देखिए तैमूर लंग ने पूरे इंडिया पर 1398 में आक्रमण किया है, तो हरिद्वार में भी 1398 में ही वो आया है। ठीक है, ये एक्स्ट्रा पॉइंट है, <clears throat> मैं आपको बता देती हूँ। निम्न में से किसके शासन को कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है? निम्न में से किसके शासन को कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है? निम्न में से जगत चंद के शासन को कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है। खगमारा किले का निर्माण किसने करवाया था? खगमारा किले का निर्माण किसने करवाया था? खगमारा किले का निर्माण भीष्मचंद ने करवाया था। ठीक है, श्रीनगर से हटाकर टिहरी को अपनी राजधानी किसने बनाया था? श्रीनगर से हटाकर टिहरी को अपनी राजधानी सुदर्शन शाह ने बनाया था। निम्न में से अंग्रेजों अंग्रेजों ने सीएसआई की उपाधि किसे दी थी? निम्न में से अंग्रेजों ने सीएसआई की उपाधि, इसके आगे सर का टाइटल भी लगा हुआ था, कीर्ति शाह को दी थी। टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने करी थी? ये जब मैंने आपको रूलर्स आफ्टर प्रद्युमन शाह बताए थे ना, तब मैंने बताया था कि प्रताप शाह ने टिहरी में अंग्रेजी अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत करी थी। कुमाऊं और गढ़वाल पर गोरखाओं का शासन काल बहुत ही अन्याय एवं अत्याचारपूर्ण था। इस अत्याचारी शासन को यहाँ की भाषा में क्या कहा जाता है? इस अत्याचारी शासन को यहाँ की भाषा में गोरख्याली कहा जाता है।
विसोन नामक पर्वत पर क्या स्थित है? वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठ कुंड, वशिष्ठ आश्रम या उपयुक्त सभी? विशोन नामक पर्वत पर क्या स्थित है? इसमें सभी स्थित हैं। टिहरी के विसोन नामक पर्वत पर वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठ कुंड, वशिष्ठ आश्रम सभी स्थित हैं। गाइस और इसी के साथ हमने हमने 101 क्वेश्चंस कर लिए। वाओ। पर्याप्त मात्रा में कुषाणकालीन अवशेष निम्न में से कहाँ मिले हैं? पर्याप्त मात्रा में कुषाणकालीन अवशेष आपको तीन जगहों से मिले थे। वीरभद्र ऋषिकेश, मोरध्वज कोटद्वार के पास, गोविषाण काशीपुर, उपयुक्त सभी जगहों से। परमार शासन की स्थापना कनकपाल के कनकपाल द्वारा चांदपुर गढ़ में कब करी गई थी? परमार शासन की स्थापना कनकपाल द्वारा चांदपुर गढ़ में 688 ईस्वी में करी गई थी। कुमाऊं क्षेत्र की भूमि निर्धारण प्रणाली किसने शुरू करी थी? कुमाऊं क्षेत्र की भूमि निर्धारण प्रणाली किसके द्वारा शुरू करी गई थी? कुमाऊं क्षेत्र का कौन सा वो राजवंश था? पंवार राजवंश कुमाऊं क्षेत्र का नहीं है, गोरखाओं द्वारा इतने अच्छे काम करे नहीं गए हैं, अंग्रेज़ों द्वारा भी काम नहीं करे गए हैं, तो चंद राजा। प्रजामंडल की मांग को लेकर जन आंदोलन किसके काल में शुरू हुआ? प्रजामंडल की मांग को लेकर, यानी कि प्रजामंडल किसके शासनकाल में बना, ये भी आप कह सकते हैं। प्रजामंडल नरेंद्र शाह के शासनकाल में बना। प्रजातंत्रात्मक शासन के लिए 1939 में चार सदस्यीय प्रजामंडल की स्थापना किसके शासनकाल में? अगेन वही, नरेंद्र शाह। ब्रिटिश उत्तरांचल में को संयुक्त प्रांत आगरा एवं अवध का अंग कब बनाया गया? ओ देखिए, मैंने आपको पॉइंट्स बताए थे ना कब क्या हुआ था उत्तराखंड में ब्रिटिश शासन के दौरान। संयुक्त प्रांत अवध और आगरा का निर्माण हुआ था 1902 में और तभी इसको उत्तरांचल को भी इसका पार्ट बनाया गया। 107 का option number B is the correct option. Panwar राजाओं के काल में निम्न में से कौन सा काव्य रचा गया है? गढ़ राजवंश काव्य, सुदर्शनोदय काव्य, मनोदय काव्य, ये सभी रचे गए हैं। एक मिनट गाइस। गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार प्राप्त करने हेतु गोरखाओं और राजा प्रद्युमन के बीच देहरादून में खुड़बुड़ा मैदान में युद्ध हुआ। ये युद्ध में राजा प्रद्युमन शाह वीरगति को प्राप्त हो गए। ये युद्ध कब हुआ था, इसकी एग्जैक्ट डेट आपसे पूछी गई है। ये युद्ध हुआ है 14 मई 1804 को। ये देखिए कितना एग्जैक्ट है, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, तो आपको डेट भी याद रखनी है। निम्न कथनों में से कौन सा सही है? Which of the following statements are correct? Chandvansh की स्थापना सोमचंद ने की थी या वर्तमान रुद्रपुर नगर।